तो हमारे पिछले चैप्टर में हमने देखा था कि आ, हमारे ceo ने कैसे यी को कहा था कि वो उसे पसंद करता है। तो इस चैप्टर में वो डायरेक्टली अपना लव यी को कन्फेस कर रहा है। ceo बोलता है कि यी i love you करके। यी ये बात सुन के एकदम से भौचक सा रह जाता है और उसे समझ में नहीं आता कि वो क्या करे और उसका गाल वाल सब ब्लश करने लगता है और वो जल्दी से Rourou के कानों पे दोनों हाथ लगाता है और उन्हें बंद करने की कोशिश करता है और कहता है कि तुम ये सब क्या बातें कर रहे हो बच्चों के सामने, ऐसी कोई बात करता है कि छोटे बच्चे के सामने, अभी Rourou अभी भी बहुत छोटा है करके, और इस, इस तरह के शब्द तुम Rourou के सामने मत कहो। तो ceo बोलता है ठीक है। और तभी Rourou बोलता है कि लेकिन Rourou ने सब कुछ सुन लिया और लव, उसने कहा कि वो तुमसे प्यार करता है करके। Rourou ceo के वर्ड्स को रिपीट करता है और बोलता है कि फैंग फैंग जो है लव्स यी। और तभी अ, हमारा यी जो होता है वो बोलता है नहीं नहीं तुमने कुछ गलत सुना होगा करके। तो बोलता है कि नहीं उसने ऐसा नहीं कहा, उसने ऐसा कहा है कि अम, जो अ, Rourou है उसको स्टोरी सुनना पसंद है करके। और बोलते हैं तुम्हें याद है कि अभी तुम मुझे एक स्टोरी सुना रहे थे, तो चलो हम उस स्टोरी को ज्वाइन करते हैं। और इसीलिए फैंग फैंग ने कहा कि वो तुम्हारी स्टोरीज़ को लाइक करता है करके। तो Rourou बड़ा खुश हो जाता है ये सोच कर कि फैंग फैंग को भी Rourou की बताई हुई स्टोरी सुनना पसंद है करके। और Rourou बोलता है कि मुझे नहीं पता था कि तुम्हें मेरी स्टोरीज़ पसंद है, और बोलता है मुझे बहुत सारे स्टोरीज़ पता हैं करके। तो ceo और यी एक दूसरे को आंखों में आंखें डाल के देख रहे होते हैं और Rourou बोलता है कि लेकिन मैं तुम लोगों को सारी अपनी स्टोरी सुना सकता हूँ करके। तो यी बोलता है कि लेकिन अब तुम्हें सोने की तैयारी करनी चाहिए। तो Rourou एकदम सीरियस हो जाता है और बोलता है ओके करके। अब Rourou बोलता है कि गुड नाइट फैंग फैंग, हम लोग बिस्तर पे सोने जा रहे हैं और मुझे पता है कि तुम्हें अभी भी काम करना है करके, तो तुम अपना यहाँ काम करो। तो ceo जो है बेचारा सैड फेस होता है ओके, और अपने मन में सोचता है कि मेरे पास एक्चुअली में कोई भी काम नहीं है करने के लिए, लेकिन चूँकि यी नाराज़ है इसीलिए यी ceo के साथ नहीं सोएगा करके। और यी Rourou को हाथ पकड़ता है और ले जाता है। और तभी पीछे से ceo बोलता है यी तुम्हें पता है कि मैं क्या कहना चाह रहा था और तुम्हें ये भी पता है कि मैं क्या मीन कर रहा था करके, और क्या ये बात सही नहीं है कि तुम्हें ये बात पता है करके। तो हमारे यी का गाल जो है ब्लश करने लगता है और वो ceo को इग्नोर करता है क्योंकि वो बहुत शाय है। और तभी दिखाते हैं कि कैसे एक तरफ हमारा ceo एक्सपेक्ट कर रहा है कि यी भी उसे पसंद करे और हमारा जो यी है वो ब्लश कर रहा है क्योंकि ceo ने आखिरकार उसे इस एपिसोड में i love you जो कह दिया। अब Rourou गहरी नींद में सो रहा होता है। तभी क्या कहते हैं मोबाइल से आवाज़ आती है बीप बीप करके और तभी ये जो है वो देखता है कि जिन याओ जो है हमारे ceo है उनका फ़ोन है और वो फ़ोन को टर्न ऑफ कर देता है और उसके बाद वो इधर उधर रोल कर कर के बिस्तर में सोता है और तभी बोलता है कि उसे और सोना है करके। उधर जो है दूसरी तरफ Rourou उठ जाता है और बोलता है ये अब हमारा टाइम हो गया है उठने का है और कल रात को फैंग फैंग हमारे साथ नहीं सोया करके। जो Rourou है वो भी थोड़ा स्लीपी होता है और यी के ऊपर चढ़ जाता है। तभी यी बोलता है कि हाँ तुम सही कह रहे हो, मुझे उठना चाहिए और तैयार होना चाहिए, मैं बिल्कुल ही भूल गया था कि कि क्या करना है, कि उठना है करके। मैंने अपना अलार्म भी लगाया था और लेकिन फिर भी मैंने उसे बंद कर दिया करके। तो दिखाते हैं कि बाथरूम में जाता है, अपना फेस वेस पोंछ पोंछता है, नहाता है और सोचता है कि आज उसके आँखों के नीचे जो है डार्क सर्कल्स बढ़ गए हैं करके, और मन में सोचता है कि क्या ये ज़रूरत थी ceo को ये सारे वर्ड्स कहने की, आ, और इस उसके i love you कहने की वजह से सारी रात हमारा यी जो है सो नहीं पाया। उधर जो Rourou होता है वो उठ के एकदम रेडी हो रखा होता है, अपने कमर पे हाथ रखता है और सबको गुड मॉर्निंग बोलता है। अब ये दोनों लोग अपने अपने कमरे से निकलते हैं और फैंग फैंग और यी Rourou चिल्ला के बोलता है। तो हमारा जो ceo है वो गुड मॉर्निंग बोलता है यी को और तभी यी बोल भी बोलता है गुड मॉर्निंग, और लेकिन यी फिर भी अभी भी शाय है और एक दूसरे को वो दोनों देखते हैं और बोलते हैं कि तुम पहले बोलो, तुम पहले बोलो। हमारा ceo भी अब थोड़ा थोड़ा शाय सा हो रहा है क्योंकि वो भी ब्लश कर रहा है। तब ceo पूछता है कि कल रात तुम ठीक से सोए? तो ये बहुत चौड़े में बोलता है हाँ मैं तो बस जैसे गया और बिस्तर पे अपना सिर रखा वैसे ही मैं एकदम बेबी की तरह सो गया था। तब ceo बोलता है हाँ तो फिर जो कल रात को मैंने कहा था उसके बारे में, जैसे ही ceo आधी बात को कंप्लीट करने वाला होता है ये जो है बड़ा सा मुंह फाड़ता है और जाने की तैयारी में होता है, लेकिन बोलता है कि Rourou को भूख लगी होगी तो हम लोग जा रहे हैं ब्रेकफास्ट करने के लिए और मुझे भी भूख लगी है। तभी Rourou बोलता है हाँ मुझे भी भूख लगी है, और ऐसा कह के दोनों खाना खाने के लिए भागते हुए नज़र आते हैं, क्योंकि इस वक्त हमारा ये जो है एक तो शाय भी है और ऊपर से नर्वस भी है, तो वो ceo को अवॉइड कर रहा है। तभी भागते भागते कहता है, ये बोलता है कि मैं तो बिल्कुल वेट ही नहीं कर सकता ब्रेकफास्ट करने के लिए, और जो ब्रेकफास्ट होता है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है और हम ग्रोन अप बॉयज़ को टाइम पे खाना चाहिए, ऐसा कह के वो फटाफट भाग रहा होता है। और ceo ये देख के बोलता है कि जो यी का एक्टिंग है अभी भी उसको उस एक्टिंग पे काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि ऑब्वियसली वो जिस तरीके से भाग रहा है सबको दिख रहा है कि ceo को वो इग्नोर कर रहा है। अब क्या होता है, दिखाते हैं कि बाई एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री जहाँ जो कि बॉर्न स्टार एंटरटेनमेंट है, वहाँ पर बताते हैं कि बहुत लोग बात कर रहे होते हैं कि यी को ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा, और तो कोई बोलता है नहीं ऐसा हो नहीं सकता, तुम्हें किसने बताया है, तो कोई बोलता है कि सब लोग इसी बारे में बात कर रहे हैं करके। और तभी एक आदमी बोलता है कि इस तरह का जो र्यूमर्स है वो स्प्रेड मत करो और कोई भी प्रूफ नहीं है करके, तो इस तरह का गॉसिप हमें नहीं करना चाहिए। लेकिन कहाँ लोग सुनते हैं, वो लोग बोलने लगते हैं, कुछ बोलते हैं कि हम मुझे भरोसा नहीं है, और कोई बोलता है कि ये और रैन रैन जो था वो कॉन्स्टेंटली अपने एड्स को प्रमोट कर रहे थे, और तो जो कंपनी है वो ये को बिग प्रोड्यूस करने का सोच रही है। तो दूसरा आदमी बोलता है कि मैं एक आदमी को जानता हूँ जो डिपार्टमेंट के अंदर से है और उसे बहुत सॉरी फील हो रहा था यी के लिए कि यी को जो है बैन कर दिया जाएगा करके। अब क्या होता है, यी आता है और सब लोग उसको देखने लगते हैं और बोलते हैं यी इधर आ गया है करके। और तभी वो सुनता है कि कोई बोल रहा है कि सारे प्रोमोज को बंद करो क्योंकि ये यहाँ यहाँ पर आ गया है। और तभी लोग बोलते हैं कि किसने ये डिसीजन लिया है करके, और तुम लोगों में क्या हो गया है जो तुम लोग यहाँ पर आके इस तरह की बातें कर रहे हो, और ये क्यों ब्लैक लिस्ट होगा करके, और ये जो है क्या यी ने किसी को ऑफेंड किया है क्या। ये सब सुन के यी थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है क्योंकि अभी तो उसने ceo से बात की थी और ceo ने बताया कि उसे कोई ब्लैक लिस्ट वगैरह नहीं किया जा रहा है, और रैन रैन सब पे चिल्ला रहा होता है करके। तो पीछे से यी आता है और सुनता है और रैन रैन बहुत खुश हो जाता है और बोलता है कि तुम यहाँ पर आ गए। और तभी ये बोलता है कि कि तुम क्या बात कर रहे हो ब्लैक लिस्ट के बारे में। तो रैन रैन बोलता है ऐसा कुछ नहीं है, आ, आ, मैं ऐसा होने नहीं दूंगा, मैं तुम्हारे लिए फ़ाइट करूँगा और हमारा प्रोमोज जो है उनको भी चांस मिलेगा, तो तुम जो वरी मत करो और मैं ये सब जो चीज़ें इम्पॉर्टेंट नहीं है, चलो अपन चलते हैं।
तो यही बोलता है कि रैन रैन ज़रा मेरी बात सुनो करके। तो रैन रैन बोलता है हाँ ठीक है बोलो। तो यही बताता है कि मैं ब्लैकलिस्ट नहीं हो रहा हूँ, मुझे लगता है तुम्हें कोई मिस्टेक हुई है। और तभी रैन रैन बोलता है लेकिन उन लोगों ने हमारा जो प्रोजेक्ट था वो कैंसिल कर दिया। तो ये को याद आता है कि कैसे ceo ने जेलस था और वो नहीं चाहता था कि वो रैन रैन के साथ इस टाइप के काम करे। तो ये और उसको i love you भी बोला था, ये को ये बात याद आती है। और तभी ये बोलता है कि ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग तो फ्रेंड्स हैं। लेकिन रैन रैन समझ नहीं पाता है कि क्या ही बोल रहा है ये। तो रैन रैन बोलता है कि तुम क्या बोल रहे हो। तो ये बोलता है कि मेरा मतलब ये है कि मुझे इस तरह की पब्लिसिटी नहीं चाहिए और मैं इस तरह का फ्यूचर में काम नहीं करूँगा। मैं सिर्फ एक एक्टर हूँ, मैं एक्टर की तरह ही काम करूँगा और मेरा जो फोकस है मेरे एक्टिंग कैरियर पे होना चाहिए। और फिर से हमारे यी को जिन याओ की कई भी बातें याद आती है कि जिन याओ कभी-कभी अनोइंग होता है, लेकिन वो एक चीज़ के बारे में सही है, मुझे इस तरह की पॉपुलैरिटी नहीं लेनी है। तो रैन रैन बोलता है कि तो तुमने कहा कि वो हमारा प्रोजेक्ट कैंसिल कर दे करके। तो ये ये अपने मन में सोचता है कि हाँ ये ऐसा मैं पहले ऐसे ही चाहता था, लेकिन अब मैं चाहता हूँ कि ये मेरा राइट डिसीजन है और मैं एडमिट करता हूँ कि इन सब चीज़ों से मुझे बहुत ज़्यादा हाइप और अटेंशन मिला और पॉपुलैरिटी भी मिली, लेकिन ये सारी चीज़ें इसलिए हैं क्योंकि तुम मेरे साथ हो और ये सब मैंने अपने आप अर्न नहीं किया, ये सब मुझे इसलिए मिला क्योंकि तुम्हारी पॉपुलैरिटी ज़्यादा है। तो मैं एक अच्छा काम करना चाहता हूँ कि लोग मुझे रिमेंबर करें और मैं अपने एक्टिंग स्किल्स को भी सुधारना चाहता हूँ। और हम जो थे अच्छे से काम कर रहे थे और मैं जानता हूँ कि तुम्हारे जो फैंस हैं वो तुम्हें हमेशा प्यार करेंगे और एक दिन लेकिन वो लोग मुझे भूल जाएंगे और इसलिए मुझे अपना अटेंशन बढ़ाने के लिए मेहनत करने की ज़रूरत है करके। तो रैन रैन अपने मन में सोचता है कि ये अब बड़ा हो गया है करके। और तभी वो बताते हैं कि इस तरह की जो सडन पॉपुलैरिटी आती है वो मेरा बेसिकली गोल नहीं है। मैं अपने ऐसा काम करना चाहता हूँ कि जो मेरे फैंस हैं वो मैं जब ना रहूँ तभी मेरे को याद करें करके। और मैं जो हूँ एक बहुत अच्छा एक्टर बनना चाहता हूँ, लेकिन तुमने मेरी बहुत मदद की है रैन रैन, तो आगे से मैं अपना फ्यूचर खुद ही जो है फिंगर आउट करूँगा करके। लेकिन यदि ये सब टू मच ट्रबल है तो मैं तुम तुम्हारे को इस चीज़ में मदद कर सकता हूँ और मुझे क्या है तुम्हारे साथ बहुत सारी चीज़ें सीखनी भी है, तो मैं तुमसे माफ़ी माँगता हूँ कि मेरी वजह से ये सब हुआ, क्या तुम मुझे हेल्प करोगे एक्टिंग सिखाने के लिए। अब इतना अच्छा स्पीच सुन के हमारा रैन रैन एकदम सेंटिमेंटल होने लगता है, उसकी आंखों में आंखों आंसू आ जाते हैं और वो यी को अपने गले लगा लेता है और बोलता है कि तुम्हें फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें हमेशा सपोर्ट करूँगा और मुझे हमेशा पता था कि तुम अपने आप को एक दिन प्रूव करोगे और जो तुम पे अभी नीचे देख रहे हैं वो बाद में तुम पे कभी नीचे नहीं देखेंगे करके। अब दूसरी तरफ CEO अपने घर में बैठा होता है और बोलता है आप लोग Rourou को ले जाना चाहते हो मिस्टर ही की फैमिली में और वहाँ पर कुछ दिन के लिए रहना चाहते हो। तो हमारी यी की माँ बोलती है कि हाँ, जो मेरे फादर हैं वो Rourou को बहुत ही मिस कर रहे हैं। अब यहाँ पर देखो Rourou इन दोनों के बीच में बैठ के गेम भी खेल रहा है और बताती है मिसेस यी कि तुम तो जानते ही हो कि ओल्ड पीपल कैसे होते हैं, उनको एक लाइवली एटमॉस्फेयर पसंद होता है और यदि बच्चे होते हैं घर में तो बहुत चहल पहल बची मची रहती है। तो हमारा CEO बोलता है कि मिसेस यी आप ले तो जा रही हो, लेकिन आप कैसे यी को बताएंगी कि आप Rourou को कहाँ ले जा रही हो और कितने दिन के लिए ले जा रही हो करके। तो मिस्टर यी बोलते हैं कि इसमें कोई समस्या वाली बात नहीं है और यी जो है हमेशा अपने काम में बिज़ी रहता है, तो हम उसको बोल देंगे कि Rourou हमारे साथ कुछ दिन के लिए हमारे घर में रह रहा है। तभी CEO बोलता है लेकिन ऐसी बात है कि यी जो है वो पहले ही मिस्टर ही और मिसेस ही से मिल चुका है करके। अब क्या होता है कि मिसेस ही जब ये बात सुनती है कि यी जो है मिस्टर ही और मिसेस ही से पहले ही मिल चुका है, तो वो पूछती है क्या वो मेरे पेरेंट्स से मिल चुका है। मिस्टर ही मिस्टर यी बोलते हैं कि कब मिला। तब CEO बताता है कि लिंगवाई ने उसे एक पार्टी में बुलाया था और उस इवेंट के दौरान ही वो मिला था। तो ये दोनों जो हैं यी के माता पिता वो बोलते हैं हमें कोई आइडिया नहीं है, लेकिन वो फिर भी उन लोगों से मिल चुका है। तो CEO बोलता है कि मैं जानता हूँ कि मैं आप लोगों के लिए स्ट्रेंजर हूँ, आपकी फैमिली का नहीं हूँ, लेकिन आप लोगों को इसके बारे में थोड़ा सा चिंता करनी चाहिए। ये जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग हार्टेड आदमी है और और यदि आप उसे बताएंगे सच्चाई तो वो बहुत जल्दी फिंगर इट आउट कर लेगा कि उसे कैसे इनको चीज़ों को हैंडल करना है करेगा। और आप उससे हर चीज़ छुपा रहे हो, इससे अच्छा आप उसे बता दो कि सच्चाई क्या है। तो मिसेस यी जो होती है पूछती हैं तुम्हारा क्या मतलब है।
तो CEO बोलते हैं कि आप मिस्टर एंड मिसेस ही से बोल सकते हैं कि वो Rourou को अप और यी को अपने डायरेक्टली घर में बुलाएं करके इनवाइट करें और वो लोग उसको ट्रुथ उसी समय बता दें और इससे ऐसा होगा कि वो लोग एक दूसरे को अच्छे से जान पहचान भी हो जाएगी और यदि सब चीज़ें ठीक रही तो आपकी जो सारी फैमिली है वो एक साथ फिर से हमेशा के लिए हो जाएगी। तो मिसेस यी जो होती है वो सोचती है कि हाँ फैंग सही कह रहा है, यदि हम जितना प्रॉब्लम्स को अवॉइड करेंगे उतना ही ये चीज़ हमारे लिए हार्ड होती जाएगी बाद में फ्यूचर में एक्सप्लेन करने के लिए। और मैंने बहुत अपना प्रीशियस टाइम इन चीज़ों में वेस्ट कर दिया है पहले, अब और मैं ये चीज़ें वेस्ट नहीं करना चाहती और ना ही मैं चाहती हूँ कि जो मैंने सहा वो यी को भी बाद में सहना पड़े। तो मिस्टर ही बोलते हैं कि ठीक है, हम जो फैंग फैंग सजेशन दे रहा है हम उसको अप्लाई करते हैं और हम यी को Rourou को मॉम डैड से मिलवाने के लिए भेजते हैं और, और उन लोगों को ज़्यादा टाइम एक दूसरे के साथ बिताने भी मिलेगा। तो मिसेस यी जो होती है वो भी खुश हो जाती है, बोलती है ठीक है। अब क्या होता है, मिसेस यी और मिस्टर यी जो होते हैं बहुत ही मूव्ड होते हैं उसकी CEO की ये बात सुन के और उसको एकदम प्यार भरी नज़रों से देखते हैं कि इससे अच्छा दामाद हमें शायद कहीं मिलेगा नहीं। और तभी मिस्टर ही यी बोलते हैं कि thank you Rourou की देखभाल करने के लिए। जो यी है वो हमेशा बिज़ी रहता है और Rourou को नेगलेक्ट कर देता है और वो यी बहुत ही लकी है कि उसे तुम ऐसे रिलायबल रिलायबल फ्रेंड मिले हो। तो मिसेस यी भी बोलती है हाँ थैंक यू सो मच और बोलती है कि मुझे लगा था, मैंने जैसे पहले कहा था कि आ, मेरे जो पेरेंट्स हैं उनको बच्चे बहुत ही पसंद है और वो Rourou के साथ रहना चाहते हैं, तो अब वो आगे से Rourou की देखभाल करेंगे। और तभी वो ये भी बोलती है कि ये वैसे भी बहुत ज़्यादा समय ट्रैवल करता है, उसके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, लेकिन मेरे माँ बाप के पास बहुत टाइम है तो वो Rourou को अच्छे से देख लेंगे। तो आज के बाद से आ, वो लोग Rourou को देखेंगे और तुम्हें ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, तुम तो बहुत ही यंग हो, अब से तुम अपने बिज़ी वर्क और वर्क पे डेली अपना काम कर सकते हो। तो मिस्टर यी बोलते हैं हाँ हमने पहले तुमको बहुत ही गलत समझा, हमें लगा था कि तुम्हारा कोई रिलेशनशिप है यी के साथ, तो हमें ऐसा लगा था कि Rourou को तुम्हारे साथ रहना अच्छा होगा, लेकिन तुम वाकई में बहुत ही पोलाइट हो और हमें उम्मीद है कि तुम हमको माफ़ कर दोगे और जो Rourou और जो हम हैं Rourou की बहुत अच्छे से देखभाल करेंगे करके। तो CEO ना सोचता है कि ऐसा नहीं है। तो CEO बोलता है कि आप लोग जो हैं बहुत ही काइंड है और ये मेरा ड्यूटी है, मतलब Rourou की देखभाल करना। और तभी वो मन में सोचता है कि मैं क्या करूँ कहूँगा करके। तभी वो डिसाइड करता है कि वो इन लोगों को सच्ची बात बता दे। तो वो बोलता है मिस्टर ही एंड मिसेस ही, मैंने आपको पिछली बार ऐसा कहा था कि आ, हाँ मैं और यी कपल्स नहीं हैं, बट मैं यी को पसंद करता हूँ और मैंने ये भी कहा था कि मुझे उम्मीद है कि आप हमारे रिलेशनशिप को प्रोग्रेस होने देंगे फ्यूचर में करके। लेकिन कल रात को मैंने अपने फीलिंग्स जो हैं वो यी को बोल दिए हैं। अब ये बात सुन के मिसेस यी और मिस्टर यी दोनों एकदम से बहुत चक्के रह जाते हैं और उनका मुंह खुला रह जाता है और वो फटाक से Rourou के कान बंद कर देते हैं और बोलते हैं वेट, ऐसी चीज़ें तुम बच्चों के सामने नहीं बोल सकते। अब क्या होता है, एकदम से दोनों मिस्टर यी और मिसेस यी Rourou के कान बंद करके अपने मुंह के ऊपर उंगली रखते हैं और ceo को इशारा करते हैं कि आगे कुछ मत कहो। और ceo अपने मन में सोचता है कि इन लोगों का रिएक्शन भी वैसे ही था जैसा कि यी का था, क्योंकि यी ने भी Rourou के कान पे हाथ रखा था। तभी दोनों मिस्टर यी और मिसेस यी बोलते हैं आ, कि तुमने वैसे क्या कहा, तो और यी ने भी क्या कहा। तो ceo बताता है, ceo बताता है कि जो यी है वो बहुत ही शाय है इस मैटर में। तो मिस्टर यी बोलते हैं लेकिन उसने तुम्हें रिजेक्ट नहीं किया। तो ceo बोलता है हाँ उसने रिजेक्ट नहीं किया, बट वो कल रात से मुझे अवॉइड कर रहा है करके। तो यी की माँ बोलती है कि यदि वो अवॉइड कर रहा है और सिर्फ मतलब सिर्फ अवॉइड कर रहा है और डायरेक्टली फैंग फैंग को मतलब ऐसे दूर नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब है कि ये जो है वो फैंग फैंग को पसंद करता है और उसके मन में उसके लिए फीलिंग्स है। तो मिस्टर बोलते हैं मिस्टर यी की हाँ तुम सही कह रही हो, यदि वो फैंग फैंग को पसंद नहीं करता तो वो सिर्फ उसी समय पर रिजेक्ट कर देता, हमारे बच्चे को नहीं बोलना आता है करके। तो मिस्टर यी बोलते हैं कि फैंग तुम जो काफ़ी यंग हो और मुझे पता है कि तुम अपना लाइफ कैसे जीते हो, और तो हम लोग तुम लोगों के रिलेशनशिप में इंटरफेयर नहीं करेंगे, बट हम एक ही चीज़ चाहते हैं कि तुम लोग हैप्पी रहो और तुम लोगों का फ्यूचर जो है दूसरे लोगों के अपेक्षा थोड़ा हार्ड होगा करके। लेकिन यदि यी ने तुम्हारे साथ रहना का विचार किया है तो तुम्हारे पास कोई प्लान तो होगा ही। तो हमारा ceo जो है अब ब्लश करने लगता है और बोलता है हाँ मेरे पास प्लान है और मैं बहुत ही हैप्पी भी हूँ और हम लोग साथ में रहना चाहते हैं और आप लोगों का सपोर्ट हमें मिलेगा करके, और मैं आप दोनों को अप्रिशिएट करता हूँ आपकी इस काइंडनेस के लिए।
और मैं Rourou की और यी की बहुत अच्छे से केयर करूँगा करके। और आ, मैं बस इतना चाहता हूँ कि ये भी मुझे बहुत जल्दी एक्सेप्ट कर ले करके। अब क्या होता है, दूसरी तरफ दिखाते हैं कि हमारा जो मोमो होता है वो एकदम शॉक्ड होता है। बोलता है कि मैंने तो सिर्फ एक ही इंसान को नहीं कहा था कि ये हमारा काम नहीं करेगा उनके लिए, और वो थे मिस्टर ही, मतलब वो लाउजी प्रोड्यूसर जो है। लेकिन मैंने यी को ब्लैक लिस्ट नहीं किया और मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि ही फैमिली हमारे पीछे बॉर्न स्टार बॉर्न स्टार एजेंसी के पीछे आएगी, वो भी यी के लिए। तो मिस्टर लिन बताते हैं कि वहाँ उन्होंने एक सूची जारी करी है जिसमें लिखा है, वार्निंग लिखा गया है कि कोई भी जो भी यी के रास्ते में आएगा उसे कॉन्सिक्वेंसेस भोगने पड़ेंगे और ये बहुत ही क्लियर उनकी वार्निंग है करके। और तभी मोमो सोचता है कि ये र्यूमर किसने फैलाई करके। अब तो जो है इंडस्ट्री में कोई यी को ब्लैकलिस्ट करने के बारे में सोचेगा भी नहीं। पहले जिन याओ मेरे पास आया था उसको यी को डिफेंड करने के लिए, उसके बाद क्या कहते हैं ही फैमिली आ गई, और तो इस आप बताओ किसकी हिम्मत होगी उसको ब्लैकलिस्ट करने के लिए। तो मोमो बोलता है लेट मी थिंक करके, मुझे सोचने दो। और वो बोलता है कि मुझे ऐसा लगता है लोगों की गॉसिप जो है वो स्मेल कर रहा है। तो वो बोलता है कि यदि अंकल ही यी को स्टार बनाना चाहते थे अपनी ख़राब मूवीज़ के लिए, और तो ये सब वो चीज़ें अपनी फैमिली का पावर यूज़ नहीं करेंगे आई गेस. और और मुझे जहाँ तक पता है कि अंकल ही जो हैं वो अपनी फैमिली के ऊपर डिपेंड नहीं रहते हैं, तो ये कोई सेंस नहीं बनाता है कि अंकल ही ने मतलब ये सारी चीज़ें करी होगी करके। और तभी मोमो जो है एकदम से बोलता है ऐसा तो नहीं कोई यी में इंटरेस्टेड हो करके। तभी दिखाते हैं दूसरा सीन जहाँ पर जिन याओ और क्या कहते हैं हमारा यी Rourou के साथ में मिस्टर ही के मेंशन में आए हुए हैं। और वो बोलता है ceo कि तुम अंदर जाओ, मैं कार में ही तुम्हारा वेट करूँगा। तो यी बोलता है कि नहीं, तुमको यहाँ वेट करने की ज़रूरत नहीं है, तुम अपने काम पे जा सकते हो, आ, और यहाँ पर यदि वेट करोगे तो कितना टाइम वेस्ट होगा। तो ceo बोलता है नहीं कोई बात नहीं, तुम्हारे साथ रहने के लिए तो मैं इतना क्या सब बहुत कुछ कर सकता हूँ, तो मैं यहाँ पर और इस तरीके से मैं तुम्हारे साथ ज़्यादा टाइम गुजार सकता हूँ। अब हमारा जो ऐसी बातें सुन के हमारा ये जो होता है एकदम से ब्लश करने लगता है और बोलता है तुम ऐसी सब बातें कैसे इतने काम फेस के साथ कह सकते हो। तो सी बोलता है अच्छा अब तुम जाओ। ये एकदम तुरंत स्पीड पकड़ता है और भाग ही जाता है और अपने मन में सोचता है कि मुझे अभी भी बहुत ज़्यादा टाइम चाहिए ये सब चीज़ों को सॉर्ट इट आउट करने के लिए, तो इतने टाइम में तुम ज़रा मेरे साथ फ्लर्ट मत करो करके। अब ये आगे आगे चलते हैं और आ, तभी ceo भी सैड हो रहा होता है और ceo अपने मन में बोलता है कि मैं तुम्हारे फीलिंग्स के साथ खेलना नहीं चाहता, लेकिन तुम मुझे जल्दी एक्सेप्ट कर लो। और ये अपने मन में सोचता है कि मैं जो हूँ इस मैटर से भाग नहीं रहा हूँ, मैं बस ये रिस्पॉन्सिबिलिटी को कैसे ले लूँ इसके लिए मैं थोड़ा नर्वस हूँ और सोच रहा हूँ। और अपने मन में बोलता है कि हाँ मैं कावर्ड पर्सन नहीं हूँ। और तभी क्या होता है, मिस्टर ही और मिसेस ही आते हैं और बोलते हैं कि ये हमें अच्छा लगा तुम्हें देख के, जल्दी आओ घर के अंदर, जल्दी आओ। तो ये अपने सेंस में आता है और इन दोनों को हेलो बोलता है। और Rourou एकदम भागता हुआ जाता है, ग्रैंडपा ग्रैंड ग्रैनी आपसे मिलकर मुझे खुशी हुई करके। और तुरंत जो है Rourou अपने मिस्टर ही के पैरों में झूल सा जाता है और मिस्टर ही बोलते हैं कि तुम कितने गुड बॉय हो करके। मिसेस ही ही को घर के अंदर बुलाती है और तभी ही अपने मन में सोचता है कि इन लोगों ने पहले भी कहा था कि मैं उनके घर में कभी भी आ जा सकता हूँ और मुझे लगा था कि ये लोग सिर्फ ऐसे पोलाइटली प्रिटेंड कर रहे हैं करके, पर मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा था कि ये लोग मुझे अपने घर में फिर से बुलाएंगे। हाँ, और ये एक अच्छी बात है कि इस वीक मेरे पास कोई काम नहीं है तो मैं इन लोगों को विज़िट कर सकता हूँ। लेकिन ये लोग Rourou को कैसे जानते हैं? हाँ, ये अपने मन में उसको ध्यान आता है क्योंकि लास्ट टाइम जब आया था तो वो Rourou को तो नहीं लाया था, इस बार Rourou को लेके आया, लेकिन पहले ही वो लोग Rourou को जानते हैं। अब क्या होता है, वहाँ काफ़ी सारे स्नैक्स होते हैं, चॉकलेट्स होती है, टी कप्स होते हैं। ये लोग सब चाय पी रहे होते हैं और मिस्टर ही Rourou के साथ खेल रहे होते हैं और Rourou दिखाता है कि देखो ये जो लॉलीपॉप है ये मेरे लिए है। और तभी मिस्टर ही और मिसेस ही एक दूसरे को देखते हैं और मन में सोचते हैं अब टाइम आ गया है करके। और तभी मिसेस ही बोलती है कि तुम जो हो तुम्हारा जो टाइम है तुमने यहाँ पर यी को बुलाने में लगाया, यदि तुम्हारे को ज़्यादा इनकन्वीनियंट नहीं हो रहा हो हमारे इनविटेशन के लिए तो यहाँ थोड़ी देर रुक जाओ करके। तभी ये बताता है कि हाँ मुझे आप लोगों से बात करना अच्छा लगता है तो मुझे यहाँ आने में कोई प्रॉब्लम नहीं है और इस हफ्ते मेरा जो वीक है उसमें मुझे ऑफ है, मेरे पास ज़्यादा काम नहीं है, तो मुझे अच्छा लगा आप लोगों को विज़िट करके। तो मिस्टर ही बोलते हैं कि ऐसा हो सकता है कि ये इतना बोरिंग है तो क्यों ना हम Rourou के साथ जाके कार्टून देखें करके।
और तभी वो एक और बोलते हो ना कि मैं you know तुमको पता है कि मैं अच्छे से देख नहीं सकता और मैंने अपने जो रीडिंग ग्लासेस हैं आ, मुझे यहाँ नहीं दिख रहे हैं, शायद मैं अपने स्टडी में भूल आया हूँ। तो पीछे से मेड बोलती है कि मैं जाके लेके आती हूँ करके। तो जो ये मिस्टर ही हैं बोलते हैं नहीं और तुम मत जाओ और तुम जाके हमारे लिए वो लेके आओ, चाय लेके आओ। तो बेचारी मेड ओके बोल के जाती है और तभी मिस्टर ही बोलते हैं कि ये एक काम करो, तुम मेरे स्टडी में जाओ और वहाँ से मेरे जो ग्लासेस है वो लेके आओ और ये जो ग्लासेस है ड्रॉर में रखे हैं। तो ये हाँ बोल देता है। अब मिसेज ही सोच रही होती है कि हाँ ये जा रहा है स्टडी में, तो कॉर्नर में जो है वहाँ पर तुमको जाना है करके, तो रास्ता बता रही होती है कि स्टडी इस इस जगह पे। तो ये होता है ठीक है। तो मिसेज ही अपने हस्बैंड से बोलती है कि तुम्हें क्या लगता है कि वो देखेगा क्या? तो मिस्टर ही बोलते हैं हाँ देखेगा, इतनी बड़ी फ़ोटो है, इम्पॉसिबल है कि कोई उस फ़ोटो को ना देखे करके। अब क्या होता है, मिस्टर ही के स्टडी में ही आता है और बोलता है ये जो है यहाँ डेस्क है और यहाँ पर ड्रॉर है, तो इसी के अंदर उनके रीडिंग ग्लासेस होना चाहिए। तो वो डेस्क खोलता है और ग्लासेस निकालता है, लेकिन वहाँ पर एक फ़ोटो फ्रेम लगा होता है जिस पे मिस्टर ही, मिसेस ही और मिस मिसेस ही यानी हमारे इसकी मम्मी, ये की मम्मी और उनका एक भाई खड़ा होता है। वो ड्रॉर को बंद करता है और इस फ़ोटो को फिर से एक बार देखता है और बिना कुछ कहे वो आता है और बोलता है कि क्या यही ग्लासेस हैं क्या आपके? तो दोनों बोलते हैं हाँ यही ग्लासेस हैं, और मिस्टर ही उसके हाथ से ग्लासेस लेने लगते हैं। अब जो ये है वो बहुत ही कामली बिहेव करता है, तो इन दोनों को समझ में नहीं आता कि हमने तो वहाँ फ़ोटो रखी थी तो ये कामली क्यों बिहेव कर रहा है। उसे तो मतलब थोड़ा सा एक्साइटेड होना चाहिए या बहुत सारे क्वेश्चंस होने चाहिए जो पूछने चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं। तो यही बोलता है कि चलो चलते हैं कार्टून देखते हैं। तो बेचारे ये दोनों बूढ़ा बूढ़ी क्या ही कहते हैं, तो वो ओके बोल देते हैं। और Rourou बहुत खुश हो रहा होता है कि कार्टून देखने जा रहे हैं करके। तो ये दोनों सोचते हैं कि शायद उसने वो फ़ोटो नहीं देखी और इन दोनों को बहुत ही सैड फील हो रहा होता है। और तभी दिखाते हैं कि कैसे Rourou बोल रहा है कि डकी का जो फाइट है वो ईवल कैट के साथ है करके। और जो हमारा यी है वो अपने मन में सोच रहा होता है कि वो कैसी फ़ोटो थी जो अभी मैंने देखी करके। उसके मन से वो बात जा नहीं रही होती है। काफ़ी समय निकल जाता है और कार्टून जो है वो ख़त्म हो जाता है। जब कार्टून ख़त्म होता है तो हमारा Rourou जो है वो सैड सा हो जाता है। तो ये बोलता है कि कोई समझ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, नेक्स्ट टाइम नया एपिसोड आएगा और अब बहुत लेट होता जा रहा है और मुझे Rourou को लेके चलना चाहिए।
तो Rourou भी ओके बोलता है। तो मिसेस ही बोलती है कि तुम हमारे साथ डिनर करके चलो। तो मिस्टर ही बोलते हैं हाँ डिनर करके जाना हमारे साथ। तो मिसेस ही बोलती है डिनर बन ही रहा है। तो मिस्टर ही बोलते हैं हाँ डिनर बन ही रहा है। तो ही जो होता है बोलता है नहीं नहीं हमें यहाँ ज़्यादा देर नहीं रहना चाहिए, आ, मेरा एक प्लान है मेरे फ्रेंड के साथ, तो हमें जाना चाहिए। तो ये जो होता है अपने मन में सोचता है, उसे याद आता है कि वो टोटली भूल गया कि वो जिन याओ के साथ आया है और वो बाहर वेट कर रहा है। और मैं जो हूँ बहुत कंफ्यूज था पहले और मैंने टाइम को नोटिस नहीं किया, क्या वो चला गया होगा या वो अभी भी बाहर होगा। तो ये सारी बातें हमारा ये अपने मन में सोच रहा होता है। तभी मिसेस ही बोलती है ये सब ठीक है, तुम अपने फ्रेंड को जाके मिल सकते हो आफ्टर डिनर करके। और मिस्टर ही बोलते हैं तुम हमारे गेस्ट हो, ऐसे कैसे तुम बिना खाना खाए जा सकते हो। और Rourou को भी भूख लगी होगी। तो Rourou तो बस तुम लोग सब जानते ही हो कि खाने का नाम लेते से पागल हो जाता है, वैसे ही Rourou बोलने लगता है कि हाँ मुझे खाना खाना है। तभी आ, हमारा यही सोचता है कि जिन याओ जो है अभी भी बाहर ही होगा। और इसके अलावा जो मेरा माइंड है उसमें बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, तो यदि मैं यहाँ रहूँगा तो हो सकता है मैं पूछ सकता पूछ लूँगा कि आ, उस फ़ोटो में क्या मेरी मदर थी क्या करके, और ये जो फ़ोटो है बिल्कुल मेरी मॉम की तरह दिखाई देती है और जब वो यंग थी करके। तो एक्चुअली ये के दिमाग में भी बहुत सारे सवाल हैं और उसकी मदर का आखिरी सरनेम जो है वो भी ही है, तो यदि वो यहाँ रहेगा तो बहुत सारे ट्रबल हो जाएंगे। और ये अपने मन में सोचता है कि कितना कोइंसिडेंस होता जा रहा है ये सब कुछ। तो मिसेस ही को समझ में नहीं आता, वो फिर भी बोलती है कि ही, तो ये बोलता है कि एक्चुअली वो जो है वो हमारा बाहर वेट कर रहा है करके। तो मिसेस ही मेरा जो दोस्त है वो ऑलरेडी बाहर है और इसीलिए मुझे डर है कि हम लोग आपके साथ में डिनर नहीं कर सकते हैं करके, पर thank you आप लोगों को इतना अच्छा हमारा welcome करने के लिए और मैं आप लोग के साथ टच में रहूँगा। तो मिसेस ही बोलती हैं कि ठीक है तुम अपना ध्यान रखना। लेकिन जो हमारे मिस्टर ही होते हैं वो बड़े दुखी से हो जाते हैं और वो बोलते हैं Rourou तुम भूलना मत, तुम हमें विज़िट ज़रूर करना। तो Rourou बहुत हैप्पी होके बोलता है ओके। अब ये और Rourou दरवाजे के पास पहुंचते हैं और इनको टाटा बाय बाय करते हैं। और तभी मिसेस ही बोलती है कि हमें इन लोगों को टाइम देना चाहिए, हमें इस तरह से इतना हार्ड पुश नहीं करना चाहिए जिससे कि वो हम लोगों को आराम से एक्सेप्ट कर सके।
और तभी मिस्टर ही बोलते हैं कि हम तो ऑलरेडी ओल्ड हो गए हैं, हमारे पास ज़्यादा समय बचा नहीं है और मुझे बहुत जलन होती है जब मैं मिस्टर चैंग को देखता हूँ कैसे वो अपने फैमिली के साथ हैप्पी हैं और उनके यहाँ उनका एक ग्रेट ग्रैंड सन भी है, तो मुझे भी ऐसा हैप्पीनेस चाहिए करके। अब यी और Rourou इनके मेंशन से बाहर निकलते हैं और तभी ये लोग ये भी सोचते हैं कि मतलब मिस्टर ही अभी भी सोच रहे होते हैं कि जो चिल्ड्रन होते हैं, इतना बड़ा घर है, यदि चिल्ड्रन नहीं होंगे घर में तो एकदम सूना सा लगेगा और एकदम घर एकदम जेल की तरह हो जाएगा, लोनली सा हो जाएगा। और तभी मिसेस ही बोलती हैं कि हाँ तुम सही कह रहे हो, आ, बहुत समय से हमारा जो घर है बहुत ही लोनली सा था। और तो चलो हम कुछ और सोचते हैं, किसी और तरीके से हम इस चीज़ को वर्कआउट करने की कोशिश करते हैं। अब कार होती है जो हमारे ceo की बाहर खड़ी है और जो सब कार में बैठ जाते हैं, हमारा Rourou सो रहा होता है, लेकिन यी के दिमाग में बहुत सारी बातें चल रही हैं। वो अभी सोचता है कि क्या जो फ़ोटो में औरत थी वो क्या वो वाकई में मेरी माँ थी, लेकिन यदि ऐसा है तो मेरी माँ ने कभी भी मुझसे कुछ भी बताया क्यों नहीं करके। और फिर वो ये भी सोचता है कि एक बार मैंने सुना था कि मॉम और डैड बात कर रहे थे कि मेरे जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं वो आ, हमेशा सैड सैड थे जब मैं छोटा था करके। और मुझे ऐसा लगा कि आ, हमेशा जब मैं कभी भी बात करता था अपने मदर से तो वो हमेशा सैड हो जाती थी, तो मुझे लगा कि मेरे ग्रैंड पेरेंट्स जो है वो मर गए हैं, इसीलिए मेरी माँ सैड हो जाती है। आ, लेकिन वो लोग तो अभी भी ज़िंदा हैं और क्या वो लोग मिस्टर ही और मिसेस ही हैं, क्या ये लोग मेरे ग्रैंड पेरेंट्स हैं? तो ceo जब देखता है कि ये अपने ख्यालों में खोया है तो वो यी को आवाज़ लगाता है कि यी क्या हुआ, तुम ठीक से नहीं दिख रहे हो। तो यी बोलता है कुछ नहीं हुआ। फिर वो अपने मन में सोचता है कि मिस्टर एंड मिसेस ही कितने काइंड है और जो मेरी मदर है वो भी एक सेंसिबल पर्सन है, तो यदि ये लोग मेरे रिलेटिव्स हैं तो इन लोगों ने इतने सालों से मुझे विज़िट क्यों नहीं किया करके। तो ceo पूछता है कि क्या तुम्हें मिस्टर और मिसेस ही ने कुछ बोला है? तो ये एकदम से रियलिटी में आता है और बोलता है कि क्या कहा तुमने करके। तो ceo बोलता है कि मैं सोच रहा था कि क्या तुम्हें कुछ मिस्टर और मिसेस ही ने बताया है। और तो हमारा ये बोलता है तुम्हारा क्या मतलब है इससे, और नहीं उन्होंने कुछ बोला नहीं, हम लोगों ने सिर्फ कार्टून्स देखे Rourou के साथ, लेकिन तुम ऐसा क्यों पूछ रहे हो? तो ceo बोलता है नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस ऐसे ही पूछ रहा था। और तो ceo अपने मन में सोचता है कि इन दी एंड किसी ने भी यी को सच्चाई नहीं बताई करके। अब क्या होता है, Rourou अपनी पढ़ाई कर रहा होता है, कुछ बना भी रहा होता है।
Rourou जो है अपने काम में बहुत ही फोकस लगा के कर रहा होता है और ये जो है वो डेज्ड सा बैठा होता है ना, खोया खोया सा बैठा होता है। और जो ceo है हमारा वो थोड़ा सा यी की तरफ झुका हुआ होता है। ये देख के यी की आंखें फट जाती है और यी बोलता है कि हे तुम मेरे इतने भी पास मत आओ, तुम क्या कर रहे हो, थोड़ा दूर हटो, अपना जो लक है ज़्यादा मत आजमाओ, मतलब मैं तुम्हें अपने एकदम पास में नहीं बैठने दूंगा करके। तो ceo का चेहरा भी ब्लश कर रहा होता है और यी का भी चेहरा ब्लश कर रहा होता है। तो ceo बोलता है तुम्हें पता है कि Rourou जो है अब बच्चा नहीं रहा है, तो मुझे ऐसा लगता है कि Rourou को अब अकेले सोना सीखना चाहिए। और तभी यी बोलता है कि नहीं ऐसा नहीं, और वो तो अपने आप बाथरूम तक नहीं जा सकता है रात में, वो कैसे अकेला सोएगा। तो ceo बोलता है कि तो हमें उसे सिखाना पड़ेगा, Rourou अभी भी अपना लर्न कर रहा है। और तभी ceo बोलता है कि मैं तो हमेशा छोटा था तब भी मैं अकेला ही सोया हूँ, तो Rourou भी छोटा है तो क्या हुआ, वो भी अकेला सो सकता है। और जो है ऐसे तो फिर वो बढ़ेगा ही नहीं, कभी भी बड़ा नहीं होगा यदि वो कभी इंडिपेंडेंट ही नहीं बनेगा यदि हम उसे अकेला नहीं छोड़ेंगे। तो यी को और भी गुस्सा आता है और यी अपना मुंह खोलता है और बोलता है तुम्हारा क्या मतलब है, मैं अपने बच्चे को स्पॉइल करना चाहता हूँ, बिगाड़ना चाहता हूँ और मैं नहीं चाहता कि वो कभी भी बड़ा हो करके। तो ceo को ceo बोलता है अच्छा, तो फिर वो पूछता है तो फिर मैं कब तुम्हारे रूम में तुम्हारे साथ फिर से सो सकता हूँ, और क्या तुम अभी भी गेस्ट रूम में सोओगे, क्या मैं तुम्हारे साथ सो सकता हूँ क्या। अब ये सुन के तो हमारे यी का चेहरा एकदम शर्म से पानी पानी हो जाता है, एकदम शाय करने लगता है। तो यी बोलता है कि तुम इस घर के मालिक हो, तुम्हें जहाँ सोना है तुम वहाँ सो सकते हो, तुम्हें कोई रोकेगा थोड़ी ना। तो ceo बोलता है तो इसका मतलब मैं तुम्हारे साथ आज रात को सो सकता हूँ। तो यी बोलता है नहीं, तुम हमारे साथ नहीं सो सो सकते, मैं अभी भी तुमसे नाराज़ हूँ। तो ceo पूछता है तो फिर तुम कब तक नाराज़ रहोगे, तुम कब नाराज़ होना बंद करोगे, आ, क्या मैं कुछ कर सकता हूँ। तो यी बोलता है कि इस तरह की बातें करना बंद करो, मुझे नहीं पता था कि तुम इतनी मोटी चमड़ी के हो करके, हमारी जस्ट अभी अभी फ़ाइट हुई है और तुम मुझे काम डाउन होने का समय भी नहीं दे रहे हो, और उल्टा तुम अपनी जो मेरी फीलिंग्स हैं, मतलब ceo बोलता है कि जो मेरी फीलिंग्स हैं लेकिन वो सारी मैंने तुमसे कह दी हैं करके। और तभी बोलता है मैंने तुमसे कहा था कि वो सारा शब्द और वो सारी बातें Rourou के सामने नहीं करना है तुम्हें, और वो फट से ceo के मुंह पे हाथ रख देता है जिससे ceo कुछ आगे ना बोले। ceo यी का हाथ अपने चेहरे पे से हटाता है और दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़ते हैं। और जब उन दोनों ने एक दूसरे का हाथ पकड़ा होता है तो हमारे यी का फेस और भी ब्लश करने लगता है।
और ये तुरंत अपना हाथ पीछे खींच लेता है और बोलता है मुझे मत छुओ। तो ceo बोलता है लेकिन सबसे पहले तुमने मुझे छुआ। हाँ वाकई में ये ने ceo के चेहरे पे हाथ रखा था। और तभी ये बोलता है अच्छा छोड़ो इन सब बातों को, मुझे तुम्हारे साथ बहस नहीं करनी है। और ceo जो है ये देख के खुश हो रहा होता है कि कैसे जो हमारा ये है वो फ्रस्ट्रेट हो रहा होता है। अब दिखाते हैं बॉर्न स्टार रॉयल एंटरटेनमेंट फिर से, और वहाँ पर कोई यी को आवाज़ देता है और तभी ये कोई और नहीं मिस्टर ही निकलते हैं, जो कि आज फिर बेस बदल के आए हैं और इन्होंने एक कैप भी पहन रखी है जो डकी का कैप है। और तभी ये इसको देख के सोचता है कि इस बार फिर से मिस्टर ही मतलब जो प्रोड्यूसर हैं वो फिर से अपना बेस क्यों बदल के यहाँ पर आए हैं। और तभी अब उनका टोपी नीचे गिरता है और वो बोलते हैं कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक बहुत अच्छी खबर है और अब तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, अब तुम्हें कोई भी जो है ब्लैकलिस्ट नहीं कर पाएगा और अब तुम अपने अपने कैरियर इस कैरियर पे और एक्टिंग पे एकदम फोकस कर सकते हो। तो ये भी उनको बहुत उससे मतलब आंखें फाड़ के देख रहा होता है क्योंकि प्रॉब्लम तो ऑलरेडी सॉल्व हो चुका है, लेकिन इस प्रोड्यूसर को अभी तक ये बात पता नहीं है। और मिस्टर ही जो हैं वो अपना स्क्रिप्ट निकालते हुए बोलते हैं ये स्क्रिप्ट को तुम पढ़ सक, सकते हो, मैंने बहुत सारा एफर्ट किया था इस स्क्रिप्ट को लिखने के लिए और मैंने बहुत अच्छा करेक्टर तुम्हारे लिए लिखा है। तो ये जो होता है ना उसको समझ में नहीं आता कि वो क्या करे और उसको एकदम से याद आता है कि ये जो इंसान है हमारी जो सोसाइटी में है वो अब हम ऑलरेडी इस सोसाइटी में जो है स्ट्रगल कर रहे हैं और इस आदमी का जो है ऑलरेडी इतना इन्फ्लुएंस है इस मार्केट में और ये जो आदमी है और वैसा ही दिख रहा है जैसा कि ये उस फ़ोटो में दिख रहा था। आफ्टर ऑल ये आदमी जो है वो इसकी मम्मी का भाई है, तो एक जैसे ही दिखेंगे। तो आ, हमारा ये बोलता है कि मिस्टर ही, तो मिस्टर ही सोचते हैं कि पक्का शायद ये रेडी हो गया और बड़े खुश हो रहे होते हैं। तभी ये बोलता है कि क्या आप मेरी मदर को जानते हैं, मेरी माँ का नाम यूशु ही है करके अपनी माँ का नाम बताता है। अब जैसे ही ये प्रोड्यूसर मिस्टर ही अपनी बहन का नाम सुनते हैं वैसे ही इनके हाथ से जो स्क्रिप्ट थी वो फट से नीचे गिर जाती है। अब क्या होता है, कि ये बोलता है, ये साइड स्टोरी है, जो ये बोलता है कि इसने एक चीज़ जो है वो नोटिस करी है। तो जिन याओ पूछता है कि तुमने क्या नोटिस किया है? आ, कि तो ये बोलता है कि ऐसा लगता है कि जितने भी फैमिली मेंबर्स हैं मुझसे रिलेटेड में, उनके हाथ में जो भी चीज़ होती है वो ना हमेशा वो चीज़ गिरा देते हैं शौक के मारे में। तो दिखाते हैं कि पहली बार जब यी ने अपनी मदर को फ़ोन किया था तो उसकी मदर को उसने बताया था कि गेस करो मैं किस एक्ट्रेस के साथ कर रहा हूँ, उसका नाम लिंगवाई है। तो उसकी माँ से फ़ोन गिर गया था। और जब दादाजी ने कहा कि उसका नाम यूशु है, मतलब उसकी माँ का नाम यूशु है, और तो उनके हाथ से जो था टी कप गिर गया था। और आज जब ये प्रोड्यूसर ने कहा कि प्रोड्यूसर से ये ने कहा कि मेरी मदर का नाम युनशु ही है, तो उसके हाथ से स्क्रिप्ट गिर गई। तो बेसिकली इनके फैमिली में सबके हाथ से स्क्रिप्ट या कप या फ़ोन गिरता ही रहता है। तो ceo बोलता है हाँ तुम सही कह रहे हो। तो Rourou जो है बहुत टशन में कहता है कि चाहे कुछ भी हो जाए Rourou के हाथ से कोई भी चीज़ नहीं गिर सकती। तो ये बोलता है हाँ सच में। तभी बोलता है, ये बोलता है कि अब क्या है, जो सॉल्ट एंड पेपर का कार्टून है डकी नाइट वाला, उसका कोई भी एपिसोड अगले हफ्ते रिलीज़ नहीं होगा। तो जैसे ही ये सुनता है Rourou, Rourou के हाथ में प्लेट होती है और वो थर्ड से गिर जाती है, क्योंकि आखिरकार ये कार्टून तो हमारे Rourou का फेवरेट है, उसका एपिसोड नहीं आएगा, इसका धक्का हमारे Rourou को लगता है, प्लेट गिर जाती है और Rourou रोने लगता है कि सॉल्ट एंड पेपर वाली डकी नाइट का जो कार्टून है वो नहीं आएगा। तो ये बोलता है कि रोने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम कोई और कार्टून भी देख सकते हैं। अब ये जो है अभी भी अपने अंकल ही से बात कर रहा होता है और वो बोलता है कि आप मेरे अंकल हैं और लिंगवाई के फादर हैं और लिंगवाई जो है वो मेरी कज़न है और मिस्टर एंड मिसेस ही जो हैं वो मेरे मॉम के पेरेंट्स हैं। तो इसका मतलब क्या ये हुआ कि वो मेरे ग्रैंड पेरेंट्स हैं, मतलब वो पूरा फैमिली ट्री डिस्क्राइब करता है। तो अंकल ही बोलते हैं हाँ ये सही है, तुमने सही समझा है। तो ये को एक्चुअली ये सारी इन्फॉर्मेशन अचानक मिली होती है, तो वो अपने मन में कहता है नहीं मैं अभी भी समझ नहीं पाया हूँ, और वो बोलता है कि क्या हो रहा है और एकदम से मेरे पास इतने सारे फैमिली मेम्बर्स कैसे हो गए हैं। तो वो बोलता है कि मिस्टर ही और मैंने आपके यहाँ जो फ़ोटो था उसमें यदि देखा नहीं होता तो आप लोग कब तक मेरे से ये ट्रुथ जो है उसे छुपाते रहते।
तो क्या आप कभी भी मुझे ये ट्रुथ बताने वाले थे या कभी नहीं बताने वाले थे? तो ये अंकल ही बोलते हैं कि एक सेकंड रुको ये, और तुमको अब से मुझे अंकल यू क्यू बोलना चाहिए। और इस मामले में जो मिस्टर अंकल हैं, ये ही हैं, वो बहुत ही सुपर सीरियस होते हैं। तो ये बोलता है ओके, पर ये जो है पॉइंट नहीं है। तो आगे बताते हैं कि मुझे लगता है कि तुम्हारी माँ तुम्हें बहुत पहले ही ये सब एक्सप्लेन करना चाहती थी, लेकिन उसे नहीं पता कि वो कैसे तुम्हें एक्सप्लेन करे, इसलिए उसने शायद ये सारी चीज़ें छुपाई होगी करके। तभी अंकल ही जो है वो उसको स्टोरी बताते हैं कि क्या हुआ था, और वो शॉर्ट में बताते हैं कि बहुत समय पहले की बात थी, जो तुम्हारे ग्रैंडफादर थे उन्होंने तुम्हारे फादर के साथ तुम्हारी मम्मी की शादी को अप्रूव नहीं किया था, लेकिन फिर भी तुम्हारी मम्मी को उसके साथ रहना था, तो उन दोनों के बीच में बहुत ह्यूज फाइट हुआ और फिर वो जो थी घर छोड़ के अब तुम्हारे फादर के साथ चली गई थी। ऐसे करके अंकल ही जो है वो सारी बातें ही को बताते हैं। तो अंकल ही ये भी बताते हैं कि तुम्हारे जो फादर हैं वो वेल एजुकेटेड हैं और हैंडसम भी हैं, लेकिन मेरी तरह हैंडसम नहीं हैं, और वो टैलेंटेड भी है लेकिन मेरी तरह टैलेंटेड नहीं है, और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली वो तुम्हारी माँ से बहुत ज़्यादा प्यार करता है, इसीलिए मैंने तुम्हारी माँ को तुम्हारे फादर के साथ भागने में मदद की थी। और फिर धीरे से वो ये भी बताता है कि इसके बारे में तुम्हारे ग्रैंडफादर को कोई भी आइडिया नहीं है कि हेल्प मैंने किया था करके। और फिर वो ये भी कहते हैं कि तुम अपने आप को देखो, तुम जो अपनी माँ की ही पूरी इमेज हो करके, और तुम्हारे में कोई भी डाउट नहीं है कि तुम में ही फैमिली के कोई भी जीन्स नहीं आए होंगे, और प्लस जो तुम्हारे डैड हैं उनके थोड़ी सी क्वालिटीज़ भी तुम में आई हैं, और तुम जो हो अच्छे भी दिखते हो। तो ये बोलता है आप मुझे फ्लैटर कर रहे हैं, और तभी वो बोलता है कि मिस्टर ही बोलने वाला होता है, तभी अंक, इसके अंकल बोलते हैं कि तुम मुझे अंकल बोलो, तो वो बोलता है, ये बोलता है अंकल आपको क्या लगता है कि ये सब कभी भी गुड टर्म्स में चेंज होगा क्या? तो मिस्टर ही बोलते हैं कि हाँ, यदि एक पर्सन अपनी मिस्टेक को एक्सेप्ट कर ले तो दूसरा आदमी उसे माफ़ कर देगा, और जो पुराने ग्रजेस थे वो सब कुछ जो है ठीक हो जाएंगे, और आखिरकार हम अभी भी एक फैमिली है। और तभी बोलते हैं कि मैं बहुत समय से अपने घर पे नहीं गया हूँ, मैंने अपना फैमिली छोड़ दिया था प्रोड्यूसर बनने के लिए, और मैं तब तक नहीं जाऊँगा जब तक कि मैं एक ह्यूज सक्सेसफुल प्रोड्यूसर नहीं बन जाता। आ, और बोलता है कि मैं आ, मुझे लगता है कि मैं फेमस हो जाऊँगा ये वाला नया स्क्रिप्ट जो है ये करने के बाद। तो वो बोलते हैं कि जब मैं फेमस हो जाऊंगा तभी मैं ही फैमिली के डोर पे ऑनर के साथ जा सकता हूँ। तभी ये अपने मन में सोचते हैं कि अब मुझे समझ में आता है कि ग्रैंडपा और ग्रैंड माँ के लिए मैं कितना सॉरी हूँ, क्योंकि ये जो प्रोड्यूसर है वो जो अंकल हैं वो हमेशा से एक यूजलेस प्रोड्यूसर ही रहे हैं, उन्होंने कोई भी अभी तक हिट पिक्चर या कुछ भी Drama नहीं दिया है।
तो अंकल बोलते हैं कि तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, तुम लोग, तुम जो भी ये चीज़ें हैं इसको हाल पे छोड़ दो, समय के साथ जो भी होगा वो देखा जाएगा, तुम मेरी स्क्रिप्ट को पढ़ो, तो जो मेरा करेक्टर है इस स्क्रिप्ट में वो बहुत ही अच्छा है और तुम पे सूट भी करेगा, और तुम जो हो अपने एक्टिंग में बहुत ज़्यादा मेहनत करना और तुम्हें हमेशा अच्छे आर्टिस्ट की तरफ और अच्छे पाथ की तरफ बढ़ने की ज़रूरत है, और यदि तुम ये नहीं कर पाए तो तुम्हें अपने फैमिली का जो बिज़नेस है उसको कैरी करना पड़ेगा करके। और तो फिर ना ये वो स्क्रिप्ट लेता है, पढ़ता है उसमें क्या डायलॉग है, क्या कैरेक्टर है, और बोलता है ये सारी स्क्रिप्ट जो है मुझे सिमिलर ही फैमिलियर लग रही है, अपने मन में बोलता है। हाँ, और जब वो ये सब कर रहा होता है तभी अंकल उसके दूसरी तरफ से बोल रहे होंगे कि तुम्हें आ, क्या कहते हैं, तुम्हें फोर्स के साथ वहाँ पर काम करना पड़ेगा और तुम फिर अपने इस वर्क से बहुत ही टायर्ड हो जाओगे, ये बहुत टीडियस वर्क है करके। तो ये वो स्क्रिप्ट देखता है और बोलता है ये सारी स्क्रिप्ट्स जो इतनी भी इस प्रोड्यूसर ने बनाई हैं, मतलब इस अंकल ने बनाई है, वो सारी की सारी पिछली स्क्रिप्ट्स के साथ साथ सेम ही जैसी है। और तभी अंकल वहाँ पर ब्रैग कर रहे होते हैं कि मैंने इस माइस्ट्री को तीस ईयर्स में सॉल्व किया है और ये इतना भी बुरा और स्केरी नहीं है, और सबने कहा कि वो मुझे बिज़नेस से निकाल देंगे और मैंने बहुत सारा पैसा भी बनाया करके, और उन लोगों को मेरे ट्रू पैशन के बारे में पत, पता नहीं है। तो ये बोलता है मिस्टर ही, मेरे को आपकी स्क्रिप्ट का जनरल आइडिया है। तो मिस्टर ही बहुत खुश हो जाते हैं और बोलते हैं तो तुम्हें क्या लगता है, मैंने ये तुम्हारे लिए लिखा है, तो तुम क्या सोचते हो। तो ही बोलता है कि मैं सच में बोल सकता हूँ जो मैं सोचता हूँ। तो मिस्टर ही बोलते हैं हाँ तुम बोलो। तो यही बोलता है मैं ये पिक्चर और ये Drama नहीं करना चाहता हूँ। ये सुनकर अंकल ही को एक झटका सा लगता है। अब दूसरी तरफ दिखाई देता है कि लिंग वाई जो है वो अपना मेकअप कर रही होती है और तभी उसे कुछ गिफ्ट आते हैं और वो बोलती है कि उसे वापस भेज दो करके। और तभी ये भी पूछती है कि क्या मैटर है करके। तो लड़की बोलती है कि वो जो आदमी है फैंग फैमिली का वो बहुत जेंटलमैन दिखता है और उसने ये फ्लावर्स आपको गिफ्ट में भेजे हैं करके और गिफ्ट भी भेजा है और आपने उसे बार बार भगा दिया है और तो अब ऐसा लगता है कि वो वापस नहीं आएगा करके। और तभी वो ये भी बताती है कि नॉर्मली तो हमारे सेट पे किसी को आने नहीं दिया जाता है, लेकिन उन्होंने अपनी पिक्चर में जो है फाइनेंस किया है, इसलिए वो आराम से आ जा सकते हैं और सिक्योरिटी भी उन्हें नहीं रोक सकती है। तो लिंगवाई बहुत नाराज़ हो जाती है और बोलती है ये फ्लावर और गिफ्ट जो है उसे वापस दे दो और जितनी बार आए उसे वापस कर देना, और जिससे कि तुम कभी भी उसको लेना नहीं और ये अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना। तो लड़की बोलती है जो दूसरी फ्लावर लेके आई होती है वो वाला इंसान बोलता है कि बट मिस जो फैंग सिंपली जो है आपसे फ्रेंडशिप बनाना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि आप ये सब चीज़ों को एक्सेप्ट कर ले करके, और वो उन्होंने मुझे ये भी कहा है कि वो आपको डिनर के लिए बाहर बुलाना चाहते हैं करके, आप जब अपना शूटिंग पूरा कर लेंगी तो आप उनके साथ डिनर पर जा सकती है। तो लिंग भाई को और गुस्सा आता है, तो बोलता है वो डिनर विनर पे कुछ इंटरेस्टेड नहीं है, वो लगता है यहाँ पर स्कैंडल बनाने के लिए आया है।
तो लिंगवाई बोल देती है कि उसे बोलो कि मैं उसके साथ कुछ डिनर विनर नहीं करूँगी और ना ही मुझे ये सारी चीज़ें चाहिए करके। अब दूसरे सीन में दिखाते हैं कि हमारा जो ceo है वो ऑफिस में बैठा हुआ है और पेन के ढक्कनों से रख रख के गेम खेल रहा है। मतलब उसने दिमाग में उसको क्या सोच रहा है वो ये दिखा रहे हैं। और वो बोलता है कि हमने जो है फिज़िकल कांटेक्ट बनाया, मतलब उसने यी को छुआ था और इसमें उसने भी इनिशिएटिव लिया था करके, और हमने अपने सारे इंटरेस्ट भी जो है शेयर किए करके। और तो लास्ट स्टेप जो था वो अभी तक हुआ नहीं, मतलब एक दूसरे को अपने आप को सबमिट करने का। तो आई थिंक वो मुझे एक्सेप्ट कर लेगा करके, मतलब ceo को लग रहा है कि कब ये उसको एक्सेप्ट करेगा। और तभी उनका जो मैनेजर होता है बोलता है आई थिंक वो आपको एक्सेप्ट कर लेगा। और तभी ceo सोचता है कि चूँकि उन दोनों ने हाथ पकड़ा था और ये ब्लश भी कर रहा था तो हो सकता है वो भी ये भी ceo को थोड़ा-थोड़ा प्यार करने लग गया होगा का। तो मैनेजर बोलता है इस बारे में मैं श्योर नहीं हूँ, बट मैं एक चीज़ के बारे में श्योर हूँ कि आपने अपना काम बिल्कुल पूरा नहीं किया है, तो बॉस आप जल्दी करो और अपना काम पूरा करो। ये चीज़ वो अपने मन में बोलता है क्योंकि जो बॉस है वो काम तो कर नहीं रहा, उसकी जगह वो यी के बारे में सोच रहा है। अब क्या होता है कि ऑडिशन चालू होता है, जहाँ पर ऑडिशन देने के लिए यी आता है और यी को एक स्क्रिप्ट दी जाती है ज़ीरो ज़ीरो सेवन की कि मेरे को मेरे ग्लासेस मिल गए हैं और मैंने बहुत सारी चीज़ें देख ली है। और फिर तभी वहाँ पर लोग बोलते हैं कि हम जो रिज़ल्ट है वो अनाउंस करेंगे ऑडिशन का बाद में, और अब आप अपने घर जा सकते हो। तो ये ऑडिशन दे के बाहर निकलता है। सब लोग पूछते हैं कि तुम्हारा ऑडिशन कैसे रहा। तभी टीचर आती है उसकी और ये अपनी टीचर को देखता हुआ बोलता है मिस जैंग, और तभी मिस जैंग बोलती है कि मैंने तुम्हारा ऑडिशन देखा, तुमने बहुत अच्छा किया है और मुझे जहाँ तक लगता है कि डॉक्टर डायरेक्टर जो है वो भी तुम्हारी एक्टिंग से और परफॉर्मेंस से सेटिस्फाइड है और वो शायद तुम्हें ये रोल देखें दे देंगे। और ये जो है फेस्टिवल कॉमेडी का है, तो ये को लगता है कि क्या सच में उसे रोल मिल जाएगा। तभी वो पूछता है कि आपको नहीं लगता कि मेरा एक्टिंग जो है वो थोड़ा सो सो सा है, लेकिन मैं ऐसे ही एक्ट करता था। तो उनकी टीचर बोलती है नहीं ये डिफरेंट है, इस टाइम जो ऑडिशन तुमने करेक्टर के लिए दिया है वो एक फेज फेक एजेंट का है और वो डिसगाइज में है और जो रिक्वायरमेंट है इसकी उसमें बहुत ज़्यादा एक्टिंग को एग्जैगरेट करके करना है, तो तुम इस रोल के लिए एकदम परफेक्ट हो और तुम जो हो अब अपना कंट्रोल और बैलेंस बनाना भी सीख गए हो करके, और तुम्हारे एक्शंस वगैरह भी अच्छे हैं और तुम काफ़ी चीज़ें रैंडमली ट्राई भी कर सकते हो। तो ये बहुत खुश होता है कि इसकी कोई तारीफ़ कर रहा है और बोलता है हाँ मैं करेक्टर को काफ़ी अच्छे से इमेजिन कर सकता हूँ और उसको अच्छे से क्राफ्ट करके प्ले कर सकता हूँ करके। और बोलता है मैं बहुत धन्यवाद करता हूँ आपका कि आपने मुझे इतना कुछ अच्छा अच्छा सिखाया करके। तो टीचर बोलती है कि जो करेक्टर का मतलब है कि तुम्हें करेक्टर की जो नीड्स हैं उनको सीखना पड़ेगा और तुम इस करेक्टर के लिए बिल्कुल ठीक हो, तो मुझे लगता है कि ये करेक्टर तुम पे सूट करता है। तो मुझे ऐसा लग तो मुझे ऐसा लगता है कि डायरेक्टर गाओ जो है वो इस में तुम रोल तुम्ही को दे देंगे करके, और मैं तुम्हें बधाई देने आई हूँ करके। तो ये खुश होता है और बोलता है थैंक यू आपके लकी वर्ड्स के लिए। फिर टीचर जाने लगती है, ये टीचर को बाय बाय करता है और सोचता है कि टीचर ने उसे सच में तारीफ़ करी है और मुझे सच में ये रोल मिल गया है और ये रोल मैंने अपनी कड़ी मेहनत से कमाया है करके। अब ये सोचता है कि मुझे ये बात ceo को बतानी चाहिए और वो बहुत खुश होगा। तभी उसे लगता है एक मिनट के बाद कि अरे मैं ये क्या सोच रहा हूँ, मैं ऐसी बातें कैसे सडनली सोचने लगा हूँ, मेरे साथ क्या गड़बड़ी है। क्योंकि फिर उसको लगने लगता है ना कि ceo ने उसे अभी लव यू कहा था करके, तो वो एकदम शाय सा फील कर ले करने लगता है और सोचता है कि मैं वाकई में ceo को देखना चाहता हूँ करके। अब ये जो ये जो है वो बहुत ही ब्लश करने लगता है और सोचता है कि मैं ऐसा क्यों सोच रहा हूँ, आ, मैं क्यों जिन याओ को देखना चाहता हूँ और मैं क्यों उसे देखना चाहता हूँ। ये सोचकर उसे बहुत फ्रस्ट्रेटेड फील होता है क्योंकि अभी भी वो अपने फीलिंग्स को ढंग से समझ नहीं पाया है। और तभी वो सोचता है कि हो सकता है मैं ऑडिशन वगैरह दे के बहुत स्ट्रेस आउट हो गया हूँ, इसीलिए मैं फैंग फैंग के बारे में सोच रहा हूँ और हम तो एक्चुअली में फ्रेंड्स हैं, तो मुझे ऐसा शायद उसके बारे में सोचना नहीं चाहिए। तो वो अपने आप को सांत्वना देता है कि ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि उसका वर्कलोड जो है वो बढ़ गया है, लेकिन वो अभी भी शाय कर रहा होता है। तो वो सोचता है कि मैं किसको ये ग्रेट न्यूज़ पहले दूँ, रैन रैन को दूँ, लिंगवाई को दूँ। तो लिंगवाई के नंबर पर उसका हाथ जाता है और सोचता है ये मेरी कज़न है और शायद उसे पहले से ही पता होगा कि मैं उससे रिलेटेड हूँ, इसलिए वो मेरी तरफ फिल्म सेट में देखती थी, अदरवाइज़ वो मुझे शायद पहचानती भी नहीं। और तभी वो फ़ोन लग जाता है और तभी लिंगवाई बोलती है कि हेलो, बहुत दिन हो गए मैंने तुम्हारी कोई न्यूज़ नहीं सुनी, लेकिन वहाँ से कोई जवाब नहीं आता। लिंगवाई फिर हेलो बोलती है और वो पूछती है ये तुम वहाँ हो, ये करके देती है। तभी आ, ये बोलता है कि हाँ लिंग भाई मैं यहाँ पर हूँ, मेरे से गलती से तुम्हारा नंबर लग गया, तुम्हें बॉदर करने के लिए सॉरी करके। लिंग भाई बोलती है कि नहीं नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं ब्रेक पे थी। तो वो पूछता है, ये पूछता है कि तुम्हारी मूवी कैसे चल रही है, क्या तुम थकी हुई हो, क्या तुम्हारा शूट हो चुका है। तो लिंग भाई बोलती है कि शूट जो है ऑलमोस्ट ओवर हो गया है, मैं फ़ाइन हूँ और मैं रात को अब मुझे लेट नाइट तक शूट नहीं करना पड़ेगा और मैं रात को अच्छे से भी सोती हूँ, तो तुम कैसे हो करके। तो ये बोलता है कि मैं ठीक हूँ, मेरा ऑडिशन हो गया है और मुझे उस ऑडिशन में जो है पास भी कर दिया गया है, मेरे एक्टिंग कोच ने मुझे बोला है कि ये बहुत ही मेजर रोल है, तो मैं इस चीज़ को लेके बहुत हैप्पी हूँ। तो लिंगवाई भी बहुत हैप्पी होती है और उसको जो है वो बोलती है कि डायरेक्टर जो है वो कॉमेडी फिल्म कर रहे हैं करके, तो इसके लिए कॉन्ग्रेचुलेशंस करके। और उनकी जो है बहुत शार्प आइज़ होती है और उन्होंने सही बंदे को चुना है। और फिर वो एक बार फिर से बधाई देती है। तभी सोचता है कि आ, इसमें जो ग्रेटेस्ट फैक्टर है वो मेरी एक्टिंग है और मेरा स्टाइल इस करेक्टर को सूट करता है, शायद इसलिए मुझे ये रोल मिला है। और अपने मन में सोचता है कि लिंगवाई मेरे से भी ज़्यादा हैप्पी है, ये देख के मुझे खुशी हो रही है करके। और मुझे फाइनली पता चला है कि कैसे मतलब रिकग्नाइज़ होना है लोगों की आँखों में। और सडनली मुझे ऐसा लगता है कि मैं उसे बता दूँ करके। तो दोनों एक पॉइंट पर आके रुक जाते हैं। तो लिंग लिंगवाई से किसी तरह ये जो है हिम्मत करता है और बोलता है कि मुझे पता है करके आ, कि आज मुझे मेरे अंकल कुछ दिन पहले मिले थे और मुझे पता है कि तुम मेरी कज़न हो। ये सुन के लिंगवाई को थोड़ा सा शौक लगता है और बोलती है अच्छा इसका मतलब तुम्हें पता है। तो ये बोलता है कि मुझे नहीं, मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम मेरी इतनी फेमस एक्टर जो है वो मेरी कज़न होगी और तुमने एकदम से मुझे शॉक कर दिया और मुझे ये भी नहीं पता था कि तुम मेरी इतने क्लोज़ होगी करके। तो लिंगवाई बोलती है ऐसा मत कहो, मैं तुम्हें हमेशा से तुम्हें देख रही थी लेकिन दूर से देख रही थी। हमारे जो पेरेंट्स हैं उनने मुझे बताया कि तुम्हारी मॉम ऐसे चली गई थी जब मैं छोटी थी और मैं हमेशा तुमसे मिलने के बारे में सोचती रहती थी। और तो ये बोलता है कि तो इसका मतलब ये है कि सिर्फ अकेला मैं ही हूँ जिसे किसी ने कुछ नहीं बताया स्टार्ट से करके। तभी एक आदमी आता है बोलता है कि लिंगवाई आपको सेट पर बुलाया गया है करके। तो लिंगवाई बोलती है सॉरी मुझे जाना पड़ेगा। तो ये बोलता है कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम जाओ, हम बाद में बात करेंगे। और जाने से पहले लिंगवाई बोलती है कि जिन याओ का जो भाई है कज़न ब्रदर, वो मुझे बार बार मिलने आ रहा है और तुम क्या करो जिन याओ को बताना कि उसको इस चीज़ पे नज़र रखने की ज़रूरत है करके। और ऐसा करके फ़ोन काट देती है और अपने मन में सोचती है कि उसने पहली बार ही ऐसे ब्लंटली सच्ची बात कही है, तो हो सकता है ये समझे कि वो क्या कहना चाहती है। लेकिन ये ये कंफ्यूज होता है, वो सोचता है क्या वॉच आउट करना है, किसको वॉच आउट करना है, क्यों वॉच आउट करना है और जिन याओ के कज़न से क्या लेना देना है। अब क्या होता है, टाइम आगे बढ़ता जाता है, छः बज जाता है और तभी वो लोग बोलते हैं कि टाइम आगे चला गया है। तो ceo बोलता है मुझे अब घर जाना चाहिए। और तभी मैनेजर बोलता है कि लेकिन ceo ऐसा क्यों नहीं सोच रहा कि उसे कंपनी में ओवर टाइम करना चाहिए और उसको तो सबसे ज़्यादा कंपनी में काम करना चाहिए, और तुम्हें क्या, तुम्हें दस बजे तक रात के ऑफिस में नहीं होना चाहिए। तो CEO बोलता है लेकिन जो ये है वो अब तक आ गया होगा और Rourou जो है वो किंडरगार्टन से घर आ गया होगा, तो मेरा तो घर जाना बहुत ज़रूरी है। और तभी मैनेजर बोलता है लेकिन आपने तो कल की मीटिंग के बारे में कुछ देखा ही नहीं है और अप्रूव भी नहीं किया हमारा प्रोडक्ट प्लान। और तो CEO ये सब बातों को इग्नोर करता, बोलता है नहीं मैं तो घर ही जा रहा हूँ। और, और बोलता है कि तुम जाओ और मिस्टर वू को बोलो कि जो कार है उसको मेन एंट्रेंस पे लेके आए और मैं कोई भी टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती हूँ, पार्किंग लॉट में नहीं जाना चाहता हूँ, तुम फटाफट जाओ और बोलो मुझे घर जाना है करके। तो बेचारा मैनेजर क्या कह सकता है, तो मैनेजर बोलता है ओके ठीक है, यदि तुम वर्क नहीं करना चाहते हो तो ठीक है, मैं तुम्हें फोर्स नहीं कर सकता, आ, और एक दिन तुम इन चीज़ों को अपने आप ही एक्सेप्ट करोगे। बेचारा अपने मन में यही सोच रहा होता है कि CEO ये सब छोड़ के ये लव वव के गेम में कैसे पड़ गया है। और अपने मन में वो चिल्ला चिल्ला के बोलता है कि आपको अपने वर्क पे फोकस करना चाहिए बॉस, ऐसा सब नहीं करना चाहिए। अब दिखाते हैं कि Rourou जो है घर पे अपने डकी नाइट के साथ खेल रहा होता है और ये भी Rourou के साथ खेल रहा होता है। और Rourou बोलता है कि जो भी ईवल चीज़ है वो कभी भी गुड चीज़ के ऊपर कब्ज़ा नहीं कर सकती है। और ये अपने मन में सोच रहा होता है कि उसे रिलैक्स होने की ज़रूरत है, उससे ज़्यादा एक्साइटेड नहीं होना चाहिए। और और ये भी बोलता है फ़ोन में देखते हुए कि मैंने जब कहा था कि मैंने बॉर्न स्टार ज्वाइन किया है तो मुझे पता चल गया है करके, और उसका रिस्पॉन्स जो था बहुत डिसअपॉइंटमेंट जैसा था करके। जब CEO को उसने बताया था तो CEO ने बहुत हल्के से लिया था। तभी ये सोचता है कि यदि मैं बताऊंगा और उसने फिर से इंटरेस्ट नहीं लिया तो क्या मैं डिस्करेज हो जाऊंगा, और और क्या कहते हैं, मैं नहीं चाहता कि उसको उसका जो क्रश है मेरे ऊपर उससे उसको सैड फील हो, और मुझे बहुत ही, और ये जो है बहुत ही ह्यूमिलेटिंग होगा। और फिर वो सोचता है कि मुझे काम ही रहना चाहिए और कि जो टाइम है इस टाइम पे मुझे अपना एक्टिंग स्किल्स को दिखाना चाहिए करके। लेकिन तभी उसका ध्यान जाता है घड़ी पे और अब सात बजने वाला होता है और वो सोचता है अभी तक वो घर क्यों नहीं आया, हमेशा तो वो छः बजे आ जाता है और सिर्फ एक ही घंटा लगता है घर आने में, अभी तक क्यों नहीं आया। अब ये लोग कार में बैठे होते हैं और CEO बोलते हैं हम लोग ट्रैफिक में फंस फंस गए हैं और मुझे इस टाइम तक तो घर पे होना चाहिए था करके। अब रात हो जाती है, दरवाज़ा खुलता है और ये सोचता है कि फैंग फैंग आया है और जैसे ही फैंग फैंग को देखता है ये, ये खुश तो है, शाय भी है, लेकिन ऐसा प्रिटेंड करता है कि आ, कुछ हुआ नहीं है और बोलता है कि आज तुम लेट क्यों आए करके। तो फैंग फैंग बताता है कि सॉरी ट्रैफिक बहुत था तो मैं वहाँ पर।
फंस गया था करके और मैं जल्दी निकला था, लेकिन फिर भी मैं रोड में फंसा हुआ था। और तभी ये ऐसा दिखाता है कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो बोलता है ठीक है तुम जाओ, तुम जाके डिनर करो और Rourou जो है वो हंग्री है और बहुत लेट भी हो रहा है करके। और Rourou ने खा लिया क्योंकि वो बहुत हंग्री था। और ceo बोलता है लेकिन ये बहुत बोरिंग है अकेले खाना, आ, तो क्या तुम मुझे थोड़ा कंपनी दोगे, आ, मैं तुमको डिस्टर्ब वगैरह नहीं करूँगा। और Rourou जो है अपना होमवर्क भी कर रहा है। तो ये फाइन बोल देता है, ऐसे दिखाता है कि वो गुस्से में है लेकिन वो अंदर ही अंदर बहुत खुश हो रहा होता है। ceo यी को देखता है, यी ceo को देखता है और तभी यी बोलता है तुम क्या देख रहे हो मेरी तरफ, अपना खाना ख़त्म करो। और तभी ceo बोलता है कि तुम बताना चाहते हो कुछ मुझे, तो यी को एकदम से लगता है कि कैसे ceo को पता, और चौंक जाता है, बोलता है कि तुम्हारा क्या मतलब है। तो ceo बोलता है नथिंग, मैं मुझे ऐसा लगा कि मैं शायद कुछ ज़्यादा ही सोच रहा हूँ। तो ये थोड़ा सा एकदम से रूड होके बोलता है कि तुम अपने आप को ज़्यादा फ्लैटर मत करो। ceo अपने मन में सोचता है कि लेकिन तुम तुम्हारे चेहरे से देख के लग रहा है कि तुम बहुत रेस्टलेस हो, कुछ तो डिफरेंट है, तुम कुछ तो कहना चाह रहे हो जो कह नहीं पा रहे हो। और तभी ये जो है बहुत कूल प्ले करने लगता है, बोलता है हाँ कि ये कोई बड़ी डील नहीं है, बस मुझे एक ऑडिशन का रोल मिला है करके, डायरेक्टर ने सोचा कि ये रोल मेरे लिए परफेक्ट है तो मुझे ये रोल दे दिया करके। और तभी ceo को याद आता है कि उसने इंटरनेट पे क्या सर्च किया था कि कि एक आदमी को दूसरे आदमी पे क्रश कैसे करवाना चाहिए और एक आदमी का हार्ट कैसे विन करना चाहिए और वार्म और अफेक्शन कैसे दिखाना चाहिए, केयरिंग वर्ड कैसे बोलना चाहिए। तो ceo अपनी चॉपस्टिक को टेबल पे रखता है और पूछता है कि किस टाइप का रोल मिला है और उसका करेक्टर कैसा है करके। और तभी यी को लगता है कि अरे ceo ऐसी बातें पूछ रहा है, तो वो बताता है कि कॉमेडी करेक्टर है, एक फेक एजेंट का काम करना है उसमें। और तभी अपने मन में सोचता है कि मुझे नहीं लगा था कि ये आदमी जो है मेरे से इतनी क्यूरियसली होके ये सब पूछेगा करके। और बताता है कि इवन ये करेक्टर फेक है लेकिन ये इसमें बहुत ज़्यादा स्वैग है मतलब इस करेक्टर में। और दिखाते हैं कि ये कैसे वो करेक्टर को इमेजिन कर रहा है करके। अब क्या होता है, वो ये भी बताता है कि ये कुछ बैड करेक्टर नहीं है, ये एक रियल एजेंट जैसा है, इसमें उसको इंजरी भी हो सकती है और सीक्रेट एजेंट को जो है रियल वाले को इंजरी हो जाती है, इस तरह वो एक फेक एजेंट बनता है करके। आ, और ये जो है एक प्रॉफिट मिशन जैसा है और ये जो है उसको रियल एजेंट की तरफ वो करना है, प्रिटेंड करना है करके, तो ऐसा मेरा रोल है करके।
और बोलता है कि ये सीरीज़ थोड़ा अब्जर्ड अब्जर्व था, लेकिन फिर भी ये ठीक है। और फिर ये जो प्लॉट है वो भी अच्छा है करके। ये जो है बहुत एक्साइटली ये सब चीज़ें ceo को बता रहा होता है और बोलता है कि इसमें मेन कैरेक्टर का रिएक्शन भी बहुत अच्छा है और बहुत इम्पोर्टेंट रोल है और क्या कहते हैं, ये फ़नी रोल भी है और फाइनली ये है बाद में वो रियल एजेंट बन जाएगा। मतलब उनका ड्रामे का सीन ये है करके। फिर अपने मन में इतना सब कहने के बाद ये जो है एकदम ब्लश करता है और सोचता है कि मुझे शायद ये सब बातें नहीं बोलनी चाहिए थी। तो ceo बोलता है आ, कि पक्का डायरेक्टर जो है तुम्हारी एक्टिंग देख के इम्प्रेस हो गया होगा और तुम्हें ये रोल जो है तुम्हारे लिए ही बनाया होगा आ, और तुमने शायद ये कैरेक्टर को बहुत केयरफुली पढ़ा होगा, अदरवाइज़ तुम कैसे इसको मतलब इतने अच्छे से कर लेते, और दो तुम बहुत ही अच्छे हो करके। और ये की ऐसे ceo तारीफ़ करता है। अब क्या होता है, तारीफ़ कर तो देता है ceo, लेकिन ये ना एकदम से ब्लश करने लगता है, उसका दिल बहुत ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगता है। तभी वो ये बोलता है नहीं नहीं मैंने कुछ खास टाइम नहीं स्पेंड किया था और ये तो मेरे लिए एक छोटे से केक के टुकड़े के समान था, मैंने यूं ही चुटकियों में कर लिया। और तभी फैंग फैंग बोलता है कि ये इतना इजी नहीं है, आ, तुम बॉर्न स्टार हो और तुम जो हो ये जो कंपनी है बॉर्न स्टार फेस्टिवल कॉमेडी में तुम्हें चुना गया है, तो ये बहुत अच्छी बात है और मैं तुम्हें बड़े स्क्रीन पे देखने के लिए उत्सुक हूँ, मैं वेट करूँगा, यू आर द बेस्ट. ऐसे करके वो यी का हाथ पकड़ता है और यी की तारीफ़ करता है। अब यी जो है उसको फिर से ब्लश होने लगता है और एकदम से चौंक सा जाता है और अपने मन में सोचता है कि जिन याओ जो है वो कितना स्वीट है। और फिर उसके दिल में ना धुक धुक होने लगता है, सब जगह उसे हार्ट दिखाई देने लगता है, एकदम ब्लश, एकदम वही वाला सीन जैसा जब सबको लव होता है तो कैसा होता है। और वो अपने मन में सोचता है कि मेरा दिल इतना तेज़ी से क्यों धड़क रहा है। अब रात हो चली होती है, Rourou एज यूजुअल गहरी नींद में सो रहा होता है, ये भी Rourou के साथ सो रहा होता है और सोचता है कि जो फैंग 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 ने कहा कि तुम बहुत ही ग्रेट हो ये, और तभी तुम्हारे एक्टिंग से जो है डायरेक्टर इम्प्रेस हो गए होंगे, तभी तुम्हें चुन लिया है और मैं तुम्हें बिग स्क्रीन पे देखने के लिए बेताब हो रहा हूँ, यू आर द बेस्ट. तो जितनी भी सारी बातें ceo ने यी को बोली थी, यी को सारी बातें याद आ रही होती है और वो बोलता है कि ये सब कितना स्वीट था, मतलब उसे ये सारी बातें बहुत स्वीट लगती है। और जो कुछ उसने कहा, क्या उसने हमारे झगड़े के बाद मेकअप करने के लिए कहा और ये बहुत ही अनबियरेबल है करके, ये जो है वो बोलता है कि मुझे काम डाउन होना चाहिए और एडल्ट की तरह पेश आना चाहिए, मुझे इतनी जल्दी एक्साइटेड नहीं होना चाहिए और मुझे उसके ceo ने जो मेरी तारीफ़ की उसको सीरियसली भी नहीं लेना चाहिए।
और मुझे इस तरह बहकना नहीं चाहिए और मुझे बहुत सारे लोग पसंद करेंगे ऐसा मुझे बिलीव है और इसीलिए मुझे सो जाना चाहिए। वो फिर से सोने की कोशिश करता है लेकिन सो नहीं पाता और बोलता है कि मैं सो नहीं पा रहा हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि मुझे प्यास लगी है, मुझे जाके शायद थोड़ा सा पानी लेके आना चाहिए। तो वो उठता है, कमरे से बाहर जाता है और देखता है कि दूसरे कमरे में ceo जो है कुछ देख रहा है लाइट जला के कंप्यूटर में। और तभी वो सोचता है कि मिडनाइट हो गया है लेकिन अभी तक फैंग फैंग सोया नहीं है और आज के दिन भी वो स्टडी में इतनी देर तक काम कर रहा है करके। और ceo जो है अपने कंप्यूटर में हेडफोन वगैरह लगा के सुन रहा होता है। और तभी जो ये है वो थोड़ा सा पीक करता है और बोलता है कि लगता है कि ये काम नहीं कर रहा है, ये शायद कोई वीडियो देख रहा है और इसलिए उसने जो है लाइट्स ऑफ कर दी है, लेकिन जो लाइट ऑफ कर दी है तो ये उसकी आंखों के लिए अच्छा नहीं है और मुझे ऐसा लगता है कि मुझे लाइट उसके लिए ऑन कर देना चाहिए। लेकिन फिर जब वो ऑन करने जा रहा होता है तभी उसको ध्यान में आता है कि यहाँ तो बहुत ज़्यादा डार्कनेस है, क्या ये सीक्रेट सीक्रेटली उस टाइप के वीडियो देख रहा है क्या, इसीलिए इसने आ, क्या कहते हैं लाइट्स बंद कर दी है क्या करके। तो आ, और तभी ये सोचता है कि शायद वो इसी टाइप के वीडियो देख रहा है क्योंकि आखिरकार ये एक हेल्दी मेल है, तो ऐसा तो नहीं कि वो मतलब ऐसा भी नहीं हो सकता कि ये उस टाइप के वीडियो नहीं देखे। और फिर हम दोनों एडल्ट्स भी हैं तो मैं ऐसा प्रिटेंड करता हूँ कि मैंने कुछ नहीं देखा, नहीं तो हम दोनों एक दूसरे को देखेंगे और हम दोनों को ये सीक्रेट पता होगा तो हम लोगों को शायद एम्बेरसिंग लगेगा कि भाई उसने मुझे उस टाइप का वीडियो देखते हुए देख लिया है। और तभी ये सोचता है कि मैं चुपके से चला जाता हूँ, ceo मुझे नहीं देख पाएगा, और अपने मन के अंदर बार बार बोलता है कि he can't see me, he can't see me. लेकिन ceo ई को देख ही लेता है और आवाज़ लगाता है कि तुम अभी तक जागे हुए हो। तो ये बोलता है कि हाँ मुझे थोड़ा सा प्यास लगी थी तो मैं पानी लेने आया था, सॉरी तुम्हें बॉदर करने के लिए, मैंने कुछ देखा नहीं तो तुम कुछ माइंड मत करना। और बोलता है कि ठीक है मैं अपने बिस्तर में जा रहा हूँ और हंसते हंसते जाता है। ceo को समझ में नहीं आता कि ये किस टाइप की बात कर रहा है। आ, और तभी ceo बोलता है कि यदि तुम्हें नींद नहीं आ रही है तो तुम मेरे साथ वीडियो देख सकते हो। और ये के मन में में चल रहा होता है कि कौन सा वीडियो देख सकते हो, क्योंकि ये तो सोच रहा है कि ceo उस टाइप के वीडियो देख रहा है एडल्ट वाले। तो वो बोलता है नहीं नहीं तुम खुद ही वो देखो, मुझे ये देखने की ज़रूरत नहीं है। और ऐसा करके दरवाज़ा बंद करता है। फिर दरवाजे में से झाँक के कहता है।
कि तुम्हें पता है तुम्हें भी इस टाइप के जो वीडियोज़ है वो ज़्यादातर नहीं देखने चाहिए और नहीं तो तुम्हारा हेल्थ वेल्थ भी ख़राब हो जाएगा और तुम्हें इन सब चीज़ों में ज़्यादा अपने आप को इंडल्ज भी नहीं करना चाहिए। और तभी ceo फिर से कंफ्यूज हो जाता है कि किस टाइप के वीडियोस की बात कर रहा है, क्योंकि ceo को तो पता नहीं ना कि ये सोच रहा है कि वो एडल्ट वीडियो देख रहा है। तभी ceo बोलता है कि मैं तो मूवी देख रहा हूँ इसलिए मैंने लाइट ऑफ कर दी थी, आ, तुम्हें क्या लगता है कि मैं क्या देख रहा हूँ। तो ये सोचता है मूवी, अच्छा मूवी। तो ceo बताता है कि जितनी भी डायरेक्टर गाओ ने मूवीज़ रिलीज़ की थी मैं उन्हीं को देख रहा हूँ, जिससे उसका काम मुझे पता चल सके। तुमने भी काफ़ी सारी उनकी मूवीज़ देखी होंगी करके। तो ये बोलता है अरे तुमने तो मुझे डरा ही दिया था कि तुम उस टाइप का कुछ मतलब देख रहे होगे करके। हाँ मैंने डायरेक्टर गाओ के काफ़ी सारे वर्क को देखा है और बहुत ही अच्छा उनका वर्क है, वो बहुत कॉमेडी मूवीज़ बनाते हैं करके, और इसीलिए मुझे उनका रोल भी मिला उनके मूवी में, और मैं ना बहुत इस चीज़ के लिए आगे देख रहा हूँ करके। तो ceo बोलता है ठीक है यदि तुम सो नहीं सकते हो तो ऐसा करते हैं हम दोनों साथ में मिल के देखते हैं, मेरे कमरे में तो प्रोजेक्टर भी है। अब क्या होता है दोनों आलकी पालकी मार के बैठ जाते हैं और वो मूवी देख रहे होते हैं। अब ये अपने मन में सोचता है कि मैंने क्यों इसके साथ मूवी देखने के लिए हाँ कर दिया और मुझे इतनी जल्दी नहीं करना चाहिए था, और अभी इस रूम में सिर्फ हम दोनों ही हैं और वो भी इतने क्लोज बैठे हैं। ये ना ब्लश कर रहा होता है और उसको लगता है कि एटमॉस्फेयर भी वियर्ड है और वो थोड़ा नर्वस भी होता है। ceo भी उसको तिरछी नज़र से देख रहा होता है और एक तरफ पिक्चर चल रही होती है और दूसरी तरफ ये दोनों एक दूसरे को देख रहे होते हैं। कभी ये उसको देखता है कभी ceo इसको देखता है। अब ऐसा करते करते सवेरे के तीन बज रहे होते हैं और ये जो है लुढ़क सा जाता है। तो ceo अपना हाथ निकालता है, यी के थोड़ा साइड में रखता है और अपने कंधे पे यी को लिटा लेता है और फिर धीरे से उसको बिस्तर पे लिटाता है और उसका ब्लैंकेट वगैरह उड़ाता है और थोड़ा सा उसके गाल को प्यार करता है और बहुत हैप्पी हो रहा होता है। वो ceo के माथे पे, ceo जो है यी के माथे पे किस करता है और बोलता है गुड नाइट यी करके। अब क्या होता है दूसरे दिन सवेरे ये अपनी कंपनी में जाता है, वहाँ उसका मेकअप चालू होता है, लेकिन वो बहुत नर्वस भी होता है और एक्साइटेड भी होता है और वो सोच रहा होता है कि हम लोग फिर से साथ में काम करेंगे क्योंकि रैन रैन का भी यहाँ पर सिलेक्शन हो जाता है। और रैन रैन बोलता है तुम लिली मेरे जो लिप्स हैं उनको थोड़ा ज़्यादा पिंक कलर का कर दो और उसको सॉफ्ट सा दिखना चाहिए और मेरे जो लिप्स हैं बहुत टेम्पटिंग से दिखने चाहिए। और तभी रैन रैन बोलता है कि मैं तो नंबर वन बॉर्न स्टार हूँ करके। तो ये जो है स्प्रिंग फेस्टिवल वाला जो कॉमेडी चल रहा है मेरे बिना हो ही नहीं सकता। तो ये अपने मन में सोचता है कि मिस जैंग जो है उन्होंने पहले ही कहा था कि मुझे ये रोल मिल गया है और मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ और मुझे ये ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी हो गया है करके। रैन रैन बोलता है जो प्रेस है उसकी तो कोई चिंता मत करो, कोई बिग डील नहीं है, तो तुम्हें नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है, बस मेरा लीड जो है वो फॉलो करो और ट्रस्ट करो मेरे पर कि यदि तुम कोई आंसर नहीं दे सके किसी चीज़ का तो तुम्हें सिर्फ स्माइल करना है। तो ये जो है वो ओके बोलता है। तभी एक लड़की आती है और ये को हाई करती है और बोलती है कि हमें लगता है कि हम एक साथ काम करेंगे और मुझे अच्छा लगा तुम्हें यहाँ देख के और मैं जो हूँ एक इंटेलिजेंस एजेंट का रोल प्ले करूँगी। तो ये लड़की को कॉन्ग्रेचुलेट करता है और तभी पूछता है दूसरों को क्या रोल मिला, उनका ऑडिशन कैसा गया और क्या उन उन्हें भी प्रेस के सामने जाना है और मैंने किसी और को कास्टिंग लिस्ट में नहीं देखा। और तभी लड़की बता और फिर वो पूछता है कि मैंने सुना है कि डाओ जो है उसने भी बहुत अच्छा काम किया है, तो वो कहाँ है? तो लड़की थोड़ा सोचती है, बोलती है कि स्टूडेंट में सिर्फ तुम और मैं ही आ, को इस मूवी के लिए चुना गया। तो ये को थोड़ा सा शौक सा लगता है और वो देखती है कि डाओ और जो वो लड़का था जिसको ये से जेलस है वो ड्रॉप आउट हो गए हैं। और तभी ये बोलता है ड्रॉप आउट हो गए हैं और वो भी मेरी वजह से क्यों? तो लड़की बोलती है तुम्हें नहीं पता, जो र्यूमर्स जो फैलाए थे वो उन्होंने ही फैलाए थे, इसलिए कंपनी ने इसमें बहुत ही ज़्यादा सीरियसली होके दिखा और उन्हें पता चला कि ये सारे र्यूमर उस लड़के ने फैलाए थे और लेकिन ये बात उसने ये हमारी डाओ के मुंह से सुनी थी और डाओ ने एडमिट भी किया कि उसी ने इसको बताया था, तो इसीलिए उन लोगों को उनके साथ हमारा कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर कर दिया है। और तो यही बोलते हैं लेकिन वो लोग ऐसा क्यों करेंगे, मुझे भरोसा नहीं होता कि डाओ ये सब करेगी और ये कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, कंपनी को भी उनको ऐसे ड्रॉप आउट नहीं करना चाहिए था। तो लड़की बोलती है जो लड़का था वो हमेशा से सेल्फिश था और उसका जो दिमाग था वो बहुत छोटा था, तो मेरे से कोई सरप्राइज़ नहीं हुआ कि उस वो इस तरह का करेगा और उसे शट डाउन कर देगा। और लेकिन जो डाओ थी आ, वो जो डाओ थी वो एक इस टाइप की पर्सन है, वो जो डर्टी ट्रिक्स को लुक डाउन करती है करके, लेकिन वो अच्छी लड़की थी करके। तो ये बोलता है हाँ मैं भी एग्री करता हूँ। तो रैन रैन बोलता है चलो ये चलते हैं। अब ये लोग जाते हैं और वहाँ पर सब फ़ोटो शूट होता है, सब लोग लेफ़्ट राइट देख रहे होते हैं इधर उधर, और फिर दिखाते हैं रैन रैन कैसे है और ये कैसा है। कुछ लोग पूछते हैं ये कौन है और ये सोचता है कोई मेरा नाम ले रहा है, और ये सबको कभी इधर देखता है कभी उधर देखता है, पिक्चर्स खींचने देता है।
तभी बोलते हैं कि ठीक है हम कास्ट को यहाँ वेलकम करते हैं। और तभी वो एक लड़की आती है और बोलती है कि लॉन्ग टाइम हम मिले नहीं हैं ही, और मैं बहुत हैप्पी हूँ कि हम लोग साथ में काम करेंगे। तो ये पीछे मुड़कर देखता है और ये कोई और लड़की नहीं होती, लिली जैंग होती है जो इसकी प्रीवियस कंपनी में होती है, जिसने ceo का और यी का फ़ोटो ऐसे लीक कर दिया होता है। ये वही लड़की होती है। और लड़की बहुत अच्छे से स्माइल देखती है और बोलती है लोग हमारा पिक्चर ले रहे हैं करके। अब लोग पिक्चर लेते हैं और ये दोनों प्रेस में एक साथ जाते हैं, लेकिन ये जो है उसको ये अच्छा नहीं लग रहा होता है कि ये लड़की उसको टच कर रही होती है। अब ये लड़की जो है ये इसे चिपक जाती है और बोलती है स्माइल करो स्माइल करो, और इतने सारे लोग यहाँ हमें देख रहे हैं तो तुम ऑकवर्ड मत इसको क्रिएट करो, हम आखिरकार स्क्रीन पे क्या तुम ऑकवर्ड दिखना चाहते हो तो तुम स्माइल करो, जैसा मैं कहती हूँ वैसा करो। और ये का हाथ कस के इसके पकड़ लेती है। तो ये बोलता है तुम क्या कर रही हो, मेरा हाथ छोड़ो। और तो लड़की बोलती है कि हाँ एक बार हमारा फ़ोटो शूट हो जाए फिर मैं ना तुम्हारा हाथ छोड़ दूँगी, तो मुझे यहाँ पर इतने सारे लोगों के सामने एम्बेरस मत करो। और क्या कहते हैं, क्या तुम ऐसा करने से अपना रेपुटेशन और मेरा रेपुटेशन और कंपनी का रेपुटेशन रुइन नहीं कर दोगे, तो ज़रा थोड़ा स्माइल करो। और क्या होता है ऐसा करते करते ये दोनों मेन हॉल में आ जाते हैं और तभी एक आदमी बोलता है कि इस तरफ जाना है। तो ये अभी भी बहुत गुस्से में होता है, लेकिन लड़की बड़ा हैप्पी फील कर रही होती है। और तभी ये पूछता है कि तुम मेरे क्लोज क्यों आई और तुमने मेरे साथ फ़ोटो क्यों खींचा। तो लड़की बोलती है, इनोसेंट प्ले करती है और बोलती है क्या हमारा रिलेशनशिप अच्छा था पहले से ही, तो इसमें क्या ही प्रॉब्लम हो गई कि यदि मैं तुम्हारे साथ जॉन ज्वाइनिंग बॉर्न स्टार में थोड़ा सा फ़ोटो खिंचा लूँगी तुम। तो ये बोलता है हमारा रिलेशनशिप अच्छा था कब से, जब तुम स्पॉटलाइट में थी तो तुम मुझे अवॉइड करती थी और अब उस समय पे तुमने मेरे साथ ऐसा बिहेव किया था जैसे कि कोई मैं स्ट्रेंजर हूँ, और तो तुम्हें इस तरह मेरे सामने प्रिटेंड करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट हरी करो और बताओ तुम्हें क्या चाहिए। तो ये लड़की बोलती है कि ठीक है, तुम जैसे दूसरे लोग एक दूसरे के ऊपर चढ़ के उनकी पॉपुलैरिटी लेते हैं वैसे ही मैं कर रही हूँ, इसमें क्या ही प्रॉब्लम है। और ये लड़की सोचती है कि ये बड़ा अच्छा काम कर रही है और बोलती है कि ठीक है मैं तुम्हारे साथ स्ट्रेट होंगी, और बोलती है कि मैं तुम्हारी पॉपुलर पॉपुलैरिटी को सिर्फ बोरो कर रही हूँ करके, और इतना तो तुम मुझे ओन करते ही हो। तो ये बोलता है कैसे मैं तुम्हें ओन करता हूँ। तो ये लड़की बताती है कि जब तुमने अपनी कंपनी छोड़ी थी और तो तो जो तुम्हारे रिसोर्सेज थे और दूसरों के रिसोर्सेज थे, कंपनी ने मुझे प्रॉमिस किया था कि वो ये सब मुझे देंगे, लेकिन उन्होंने मुझे कभी भी नहीं दिए। वो तो छोड़ो एक सिंगल रोल भी नहीं दिया, और स्पेस ट्रैवल के ऑडिशन में भी मुझे कोई रोल नहीं दिया गया। तो ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है और आ, क्या कहते हैं इसीलिए मैं हर अपॉर्चुनिटी ग्रैब कर रही हूँ फेमस होने की करके। और ये कोई बहुत ज़्यादा नहीं है कि मैं तुम्हारी पॉपुलरिटी पॉपुलरिटी में से थोड़ा सा शेयर मांग रही हूँ। तो ये बोलता है कि तुम अभी तक वैसे ही क्यों हो जैसे तुम पहले थी? और तुम्हें हर चीज़ टेक इट फॉर ग्रांटेड लेने की क्या ज़रूरत है करके। और बोलता है कि ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है तुम्हें जो करना है तुम करो, लेकिन ज़्यादा केयरलेसली एक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, मेरे क्लोज भी आने की ज़रूरत नहीं है और मैं सेट के बाहर भी तुमसे कभी कम्युनिकेट नहीं करूँगा करके। और तभी लड़की बोलती है मैं तो सिर्फ अपॉर्चुनिटी और चांस ग्रैब कर रही हूँ, इसमें क्या ही गलती है। और तुम तुम जो हो तुम्हारी तरह मैं लकी नहीं हूँ, तुम्हें कुछ तुम्हें जो है तुमने कभी भी कुछ भी नहीं किया लेकिन फिर भी लोग तुम्हें अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं और सपोर्ट कर रहे हैं। तुम तुम्हारा तो कुछ स्किल भी नहीं है, जितना मैं मेरा स्किल है उससे भी तुम्हारा स्किल कम है, और लेकिन फिर भी मुझे यहाँ पर एक सपोर्टिंग रोल का रोल मिला है और उसमें भी मुझे आ, कुछ लाइनें नहीं बोलनी है और तुम किस चीज़ का एटीट्यूड मुझे दिखा रहे हो। ऐसा करके लड़की भड़क जाती है और यी को खुंदक में देखती है और बोलती है कि आखिरकार तुम हो ही कौन, तुम अपने आप को क्या समझते हो जो तुम मेरे तरफ मेरे को नीचा दिखा रहे हो करके। अब क्या होता है स्टेज पे पहुँच जाते हैं सारे क्वेश्चंस कर रहे होते हैं डायरेक्टर से और कास्ट क्रू से लोग, और बोलते हैं कि कोई पूछता है कि डायरेक्टर गाओ आप क्या सोचते हो फिल्म के के बारे में, बॉक्स ऑफिस के बारे में। तभी ना ये लेट आता है तो रानन पूछता है कि तुमको लेट क्यों हो गया और तुम अभी तक आ क्यों नहीं पाए थे और रिपोर्टर्स हर जगह है और आ, मुझे तुमसे बात करने का मौका ही नहीं मिला। तो ये बोलता है सॉरी, किसी चीज़ की वजह से मैं अटक गया था। तभी रैनन बोलता है कि तुम वो एक्ट्रेस जो आई थी तुम्हारे फ्रेंड के साथ उसके कारण तुम अटक गए थे। तो क्या ये बोलता है हाँ हम एक कंपनी में ही थे लेकिन वो मेरी फ्रेंड नहीं है, मैं तो उसको बेयरली जानता हूँ करके। तो रैनन बोलता है मैं इस टाइप के लोगों को जानता हूँ, मैं बाद में तुम्हें इन सब के ख़त्म होने के बाद सारी चीज़ें सिखाऊंगा कि इन लोगों को कैसे अवॉइड किया जाता है और जब तुमको मेरे टिप टिप्स वगैरह मिल जाएंगे तब कोई भी तुम्हारे आसपास नहीं घूमेगा। बहुत प्राउडली बता रहा होता है। और ये लड़की जो है पीछे बैठ के अभी भी खुंदक में होती है और जेलस फील कर रही होती है कि ये को पहली सीट में क्यों बैठने मिला है और मैं बैक सीट में क्यों बैठी हूँ, मुझे तो कोई देख भी नहीं रहा है और ये जो बॉर्न स्टार कंपनी है बहुत ही फार नज़र आ रही है मुझे। अब क्या होता है इंटरव्यू चालू होता है और बोलते हैं हमारे पास एक सरप्राइज़ है, हमारे यहाँ पर जो स्पेशल गेस्ट है उनका स्वागत करना है। तो ये सोचता है कौन ही स्पेशल गेस्ट है करके। तो और जो आदमी होता है बोलता है आप लोग जानते होंगे कि वो कौन है, क्या किसी को आइडिया है कि कौन हमारा गेस्ट है। तो रैन रैन बोलता है कि मुझे कोई आइडिया नहीं है, आखिरकार ये सुपर बिग सरप्राइज़ है तो आ, मैं भी देखना चाहता हूँ कि कौन है हमारे गेस्ट। तो लोग बोलते हैं कि हम ये एक्साइटिंग इवेंट को है मिस नहीं करना चाहते। तभी वो लोग स्टेज पे बुलाते हैं और ये गेस्ट कोई और नहीं, लिंगवाई होती है। लिंगवाई अच्छे हील वील के कपड़े पहन के, एक अच्छी ड्रेस पहन के स्टेज पे आती है, उसका चेहरा दिखाते हैं और सभी लोग बोलने लगे बोलने लगते हैं कि अरे अरे लिंगवाई आ गई, लिंगवाई आ गई करके। तो ये जो है अब कॉमेडी सीरीज़ में भी काम करेगी और सब लोग ऐसे करके देखते हैं। और तभी ये देखता है कि लिंगवाई है और सोचता है कि इन लोगों ने किसी तरह मैनेज कर लिया लिंगवाई को इनवाइट करने में। और लोग पूछते हैं कि आप कॉमेडी सीरीज़ में काम करेंगी, तो लिंगवाई सबको हाय हेलो बोलती है और बोलती है मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। और वहाँ पर जो आदमी बात कर रहा होता है वो बताता है कि ये हमारी लिंगवाई जो है वो हमारी मिस्ट्रियस गेस्ट हैं करके। और लिंगवाई जो है वो बताती है कि मैं जो मुझे ये रोल मिला है क्योंकि ये मैंने अपने आप ही चुना है कि मुझे इस कंपनी में काम करना है, क्योंकि मेरे जो दो दोस्त हैं रैन रैन और यी, वो इस में काम करते हैं और दूसरा उन्होंने स्पेस ट्रैवल में भी काम किया है, तो मुझे भी यहाँ उनके साथ काम करना है। तो जो होस्ट होता है वो बोलते हैं हाँ तुम लोग गुड फ्रेंड्स हो और आप हमें कुछ बताना चाहती हो करके। और तभी लिंगवाई बोलती है अरे अब आज तो डायरेक्टर गाँव का बड़ा दिन है तो मैं अपनी पुरानी पिक्चर के बारे में नाम नहीं लूँगी, ऐसा करके फिर भी वो नाम लेती है और अपनी पिक्चर को प्रमोट करती है। सब लोग हँसते बोलते हैं हमने कुछ सुना नहीं, कुछ सुना नहीं। अब क्या होता है, ये लड़की वापस वहीं पीछे की सीट में बैठी होती है और इसको खुंदक आ रही होती है और वो सोचती है कि जो ये है वो तो रूकी था, उसको कुछ नहीं आता, उसके बाद भी उसने दो बड़ी बड़ी मूवीज़ इन लोगों के साथ की है और ये वाकई में इन लोगों के क्लोज़ दिख रहा है। और लिंगवाई जो है उसकी तो हैबिट है कि वो लोगों के साथ कोल्डली बिहेव करती है, लेकिन फिर भी वो यी के साथ जो है बहुत जेंटली बिहेव कर रही है। और जो रैन रैन के साथ भी यी का टर्म्स बहुत अच्छा सा दिखाई दे रहा है। और तभी होस्ट बोलता है कि आप लोगों ने तो सुना ही होगा कि आ, हमारे जो डायरेक्टर ली हैं उन्होंने स्पेस ट्रैवल मूवी बनाई थी और हमारी जो अब नई मूवी आ रही है ज़ीरो ज़ीरो करके उसको आप लोग देखने आई हैं। और तभी वो लोग बोलते हैं हाँ ये बात सही है। और तभी वो बोलते हैं कि मैं लिंगवई से भी क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि आपको इस मूवी का रोल कैसा लगा करके। तो लिंगवई सब कुछ बताती है, यी और लिंगवई एक दूसरे को देखते हैं, ये तीनों हंस मिल के बात कर रहे होते हैं। और ये लड़की यहाँ पर जल रही होती है कि क्यों ये लोग यी के इतने क्लोज़ हैं और मैंने इतनी मेहनत की उसके साथ फ़ोटो लेने में, लेकिन अब कौन उन फ़ोटोज़ को देखेगा, ये सब तो पानी में चला गया।
और तभी यहाँ पर दिखाते हैं कि कैसे इन लोगों का फ़ोटो खींचा जाता है और फ़ोटोशूट सक्सेसफुल होता है और सब लोग उनको मूवी की अच्छे से होकर के गुड लक देते हैं। और तभी क्या होता है, एक आदमी आता है और बोलता है कि मिस्टर ये आपसे कोई देखने आया है और उन्होंने कहा कि वो मिस्टर फैंग है और क्या मैं उन्हें यहाँ पर लेके आऊँ या उन्हें बाहर ही रखूँ। तो ये बोलता है, अपने मन में सोचता है कि शायद जिंग याओ आए। तो वो बोलता है नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं खुद ही जाके ढूंढ लूँगा। तो लिंगवाई उसको देखती है कि ये जा रहा है और तभी देखते हैं कि फैंग फैंग जो है वो बुके लेके और एक गिफ्ट लेके आता है और बोलता है बधाई हो तुम्हें इस रोल के लिए और तुम बहुत ही डैजलिंग लग रहे थे स्टेज पे। और तभी हमारा मैनेजर साइड में सोच रहा होता है कि तुमने एक तो फ्लावर्स खरीदे, उसके ऊपर से गिफ्ट भी खरीदा और अब यहाँ पर ऐसी बातें बोल रहा है। तो ये जो है गिफ्ट और फ्लावर्स लेता है और बोलता है कि लेकिन तुम्हें ये सब करने की ज़रूरत नहीं थी और यहाँ आने की भी ज़रूरत नहीं थी, ये तो सिर्फ एक छोटा मोटा प्रेस कॉन्फ्रेंस ही था। और तभी ceo बोलता है कि आखिर मैं ऐसा करना चाहता ही था। तभी लिंगवाई अपने मन में सोचती है कि ये चलो चलते हैं, तुम रेडी हो क्या, हमें डिनर पार्टी में जाना है। तो ये बोलता है अरे इतनी जल्दी टाइम पास हो गया, हाँ वाकई में जाता है। लिंगवाई की नज़र ना उस फूलों पे और वो गिफ्ट पे जाती है और उसे बहुत तेज़ गुस्सा आता है और वो बोलती है कि सारे आदमी जितने भी फैंग फैमिली के हैं सब एक ही समान हैं और वो सबको एक ही जैसा ट्रिक यूज़ करते हैं इम्प्रेस करने के लिए। ये देख के ना लिंगवाई को बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है।